चलो चैप्टर भी बिगिन करते हैं। Chapter is similarity, chapter is similarity. अब सिमिलैरिटी, अब सिमिलैरिटी वर्ड को अगर आप थोड़ा सा ब्रेक डाउन करोगे तो ये बेसिकली किस वर्ड से बना है? It is made up of, simple बहुत सा वर्ड है जो आप लोग डेली की लाइफ में यूज़ भी करते होगे। सिमिलैरिटी वर्ड का जो रूट वर्ड है वो है सिमिलर। सिमिलर। अब सिमिलर को अगर आप हिंदी में देखोगे, हिंदी में उसका मतलब देखोगे तो सिमिलर का मतलब होता है एक जैसा, समान, या एक जैसा या समान, एक जैसा या फिर समान होना। समान का मतलब क्या कि दो फिगर्स अगर देखने में एक जैसे हैं तो हम उनको क्या कहेंगे कि वो एक समान है या फिर सिमिलर हैं। अ, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल देखो, अगर हम बात करें सन की तो सन ऑब्वियसली साइज में बहुत बड़ा है, ठीक। बात करें अगर सन के शेप की तो सन एक स्फेयर है या फिर बॉल शेप का है और सन बहुत ही बड़ा है कंपैरिजन में। और बात करें अर्थ की तो अर्थ भी एक प्लैनेट है बेसिकली, और उसका शेप की अगर हम खासकर बात करें तो वो भी एक स्फेयर है, लेकिन अर्थ का साइज जो है वो सन के कंपैरिजन में बहुत ही छोटा है। सो फॉर एग्जाम्पल मैंने एक यहाँ पे, अ, कंपैरिजन लिया अर्थ और सन के बीच, तो दोनों का हम, अ, शेप की बात करें तो दोनों का शेप जो है वो स्फेरिकल है, भले दोनों के मटेरियल्स अलग-अलग हैं। सन आपका हाइड्रोजन से मिलके बना है बट अर्थ में आपके सॉलिड चीज़ें हैं, वो उस चीज़ की हम बात नहीं कर रहे हैं, हम शेप की सिर्फ बात कर रहे हैं। तो सन भी आपका स्फेरिकल शेप का है, अर्थ भी स्फेरिकल शेप का है, बस साइज में फ़र्क है। सो यहाँ पे हम एक चीज़ कह सकते हैं, अगर हम सिर्फ यहाँ पे, अ, साइज की बात करें, साइज की और शेप की, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं दैट सन जो है, sun's shape is similar to earth shape, is similar to earth shape. अब यहाँ पे सिमिलर मन, सिमिलर वर्ड का मतलब बस इतना सा है कि दो चीज़ें आपस में समान हैं। तो यही चीज़ हमें बेसिकली इस चैप्टर में पढ़नी है सिमिलैरिटी में। सिमिलैरिटी का मतलब होता है दो चीज़ें जब एक जैसी होती हैं तो उनको हम बोलते हैं सिमिलर, ठीक है। तो यही हमारा पूरा चैप्टर है, इसी के बारे में है। अब आप सोचोगे एक पल के लिए, अरे यार ये तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। Actually it is simple, but जब इसमें थोड़े से रूल्स ऐड ऑन हो जाते हैं, थोड़ा सा हम इसको स्पेसिफिक कर देते हैं, तब ये चीज़ थोड़ा सा टफ हो जाती है सिमिलर चीज़ों को देखना, ठीक है। तो हमारे कोर्स में हर चीज़ों की सिमिलैरिटी हमें नहीं देखनी, हमें कुर्सी मेज़ की सिमिलैरिटी नहीं देखनी, हमें बड़े-बड़े ऑब्जेक्ट्स की सिमिलैरिटी नहीं देखनी। हमारे कोर्स में जो हमारा कोर्स है वो लिमिटेड है, जो हमारा सिलेबस है वो लिमिटेड है to just similarity of triangles. हमें सिर्फ सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स का स्टडी करना है। सो हमारा कोर्स इतने तक लिमिटेड है। सो सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स क्या हुआ, जब हम ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूव करेंगे तो वो हो जाएगा सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स, ठीक।
Sir it means they have same shape but may or may not have same size. हाँ एकदम सही है। सिमिलर का मतलब एक जैसा होना, ज़रूरी नहीं आप एक साइज के भी हो बट एक जैसे हो, एक जैसे देखने में लग रहे हो तो आप सिमिलर हो गए, ठीक है। अ, तो यहाँ पे जो मैंने अर्थ और सर का, सन का कंपैरिजन किया, देखो दोनों साइज में अलग-अलग हैं, साइज दोनों का अलग है, सन बहुत बड़ा है, अर्थ बहुत छोटा है, लेकिन ओवरऑल दोनों का जो शेप है, जो देखने का आकार है उनका बेसिकली, वो आकार जो है वो एक समान है या सिमिलर है। So that's why we can say that sun, uh, sun का जो शेप है वो सिमिलर है अर्थ के शेप के, ठीक। सो हमें वो सब नहीं पढ़ना, हमें सिमिलैरिटीज हर चीज़ों की नहीं देखनी है। हमारे सिलेबस में सिर्फ सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स हैं, मीन्स ट्रायंगल्स को कैसे सिमिलर प्रूव करें, ट्रायंगल्स कैसे सिमिलर होते हैं, कि कौन-कौन से ट्रायंगल्स में रूल लगाए जाते हैं तब हम उनको सिमिलर बोलते हैं, या क्या-क्या कंडीशंस वहाँ पे होंगी ज-, तब जाके हम दो ट्रायंगल्स को आपस में सिमिलर कहेंगे। तो ये सारा कुछ हमें सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स के अंदर पढ़ना होता है, ठीक। अब जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, जैसे मान लो हमारे पास एक ये ट्रायंगल है और हमारे पास एक और ये ट्रायंगल है। सपोज हमारे पास एक ट्रायंगल है ए बी सी और हमारे पास दूसरा ट्रायंगल है पी क्यू आर, ठीक। अब ये दो ट्रायंगल्स हैं, अलग-अलग हैं, देखने में हमें एक जैसे लग रहे हैं, लेकिन हम इनको सिमिलर कैसे प्रूफ करेंगे इसका तरीका होता है। देखो अ, अगर यहाँ पे हम कोई भी दो एंगल्स को बराबर प्रूफ कर दें, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम प्रूफ कर दें कि एंगल ए बराबर है एंगल पी के, और अगर हम प्रूफ कर दें that angle B बराबर है एंगल क्यू के, सो ऑब्वियसली तीसरा एंगल भी बराबर ही हो जाएगा, because दो एंगल बराबर हैं तो थर्ड एंगल भी आप कह सकते हो कि वो इक्वली होगा, ठीक। सो अगर हम इन तीनों एंगल्स को, अ, तीनों भी क्या दो एंगल्स को, कोई भी दो एंगल्स को बराबर प्रूफ कर देते हैं दोनों ट्रायंगल्स में, तो हम कह सकते हैं that these two triangles are similar. Then we can say that triangle A B C is similar. Similar के लिए सिंबल क्या यूज होगा? सिमिलर के लिए हम यूज करते हैं ये वाला सिंबल, ठीक है। निगेशन कंप्यूटर्स के बच्चों को पता होगा, निगेशन का सिंबल होता है, क्लास 11 कंप्यूटर्स के बच्चों को पता होगा। सो, यहाँ पे ये सिमिलर के लिए यूज होगा। सो, यहाँ पे हम कहेंगे that triangle A B C is similar to triangle P Q R, ठीक। ये दो ट्रायंगल्स आपस में सिमिलर हैं। अगर हम कोई भी दो ट्रायंगल्स के कोई दो एंगल्स को सिमिलर प्रूफ कर दें कि वो बराबर हैं, इक्वल प्रूफ कर दें, तब हम कह सकते हैं कि एक ट्रायंगल दूसरे ट्रायंगल के इक्वल है या इक्वल नहीं सिमिलर है, ठीक। एक तो ये तरीका हुआ। एक और तरीका होता है, सो ये हमने प्रूफ कर दिया बाय एंगल एंगल प्रॉपर्टी, ठीक है। तो एक तो ये तरीका हुआ। एक और तरीका हो सकता है, अगर आप ये प्रूफ कर दो कि ये साइड करस्पॉन्डिंग है इस साइड के, उसके बाद ये साइड, ये साइड करस्पॉन्डिंग है इस साइड के, और लास्ट ये साइड करस्पॉन्डिंग है इस साइड के। कोई भी दो साइड्स, कोई भी दो साइड्स आप करस्पॉन्डिंग प्रूव कर दो तब भी आप यही सेम चीज़ कह सकते हो कि आपके दो ट्रायंगल्स सिमिलर हैं। सो ऑब्वियसली या तो दो आप एंगल्स को प्रूव कर दो कि वो दोनों इक्वल हैं दोनों ट्रायंगल्स में, या फिर कोई से दो साइड उठाओ और उन दोनों को आप करस्पॉन्डिंग प्रूव कर दो और दोनों के बीच का एक एंगल। सो ये चीज़ें होती हैं। तो इसके कुछ रूल्स होते हैं, मैं रूल्स बता देता हूँ। रूल्स फॉर सिमिलैरिटी या एक्सियम्स, रूल्स और axioms, rules for similarity. So दो ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूफ करने के लिए हम कुछ रूल्स का यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो पहला हमारा रूल है ए ए, ए प्रॉपर्टी, ठीक। दूसरा हमारा होता है, दूसरा हमारा होता है S A S, side angle side property, and last is, last is S S S, जिसका हम ज़्यादा कोई यूज़ नहीं करेंगे, अ, बस हम शुरुआत के दो का ही ज़्यादातर यूज़ करते हैं। सो फर्स्ट इज, पहली वाली का नाम है एंगल एंगल प्रॉपर्टी। ऑब्वियसली नाम से पता लग रहा है, कोई दो एंगल आप प्रूव कर दो कि दो एंगल्स दोनों अलग-अलग ट्रायंगल्स में बराबर हैं, तो दो ट्रायंगल्स को हम सिमिलर कह सकते हैं, ठीक। सेकेंड प्रॉपर्टी हमारी होती है side angle side. So side angle side में हम क्या करते हैं, एक साइड बीच का एंगल और एक और साइड। सो अगर हम दो साइड्स और दोनों के साइड्स के बीच वाले एंगल को अगर इक्वल प्रूफ कर दे दोनों ट्रायंगल्स में, तो कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, एस ए एस प्रॉपर्टी लग जाएगी। और बाकी थर्ड प्रॉपर्टी, अगर तीनों साइड्स प्रोपोर्शनल हैं, साइड और साइड और साइड, अगर तीनों साइड्स को आपने प्रोपोर्शनल प्रूफ कर दिया, देन आप कह सकते हो कि आपके दोनों ही ट्रायंगल्स, अ, सिमिलर हैं। तो ये आपकी होती हैं प्रॉपर्टीज। इतनी प्रॉपर्टीज आपके कोर्स में हैं और यही प्रॉपर्टीज बेसिकली यूज ही करनी होती हैं, ठीक है, सिमिलर प्रूफ करने के लिए। अब जैसे ही, जैसे ही आप किसी ट्रायंगल को सिमिलर कह देते हो, if two triangles are similar, तो उसका मतलब क्या हुआ, उससे आपको क्या मिलेगा। So if two triangles are similar, अगर दो ट्रायंगल्स आपस में सिमिलर हैं, so their corresponding sides, their corresponding sides are in, are in ratio, मतलब उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स के बीच एक कॉमन रेशियो होगा, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम इसी एग्जाम्पल को कंसिडर करें तो अगर हम इनको सिमिलर प्रूफ कर देते हैं, अगर मैंने इनको सिमिलर प्रूफ कर दिया तो इससे मुझे क्या मिलेगा, इससे मुझे मिलेगा कि इनके करस्पॉन्डिंग साइड्स आपस में क्या होंगे, अ, एक रेशियो शेयर करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आपका पहला ए बी साइड है और यहाँ पे इसके करस्पॉन्डिंग पी क्यू है, तो मैं कहूँगा that A B upon P Q will be equal to ए सी, ए सी के करस्पॉन्डिंग यहाँ क्या है, P Q will be equal to A C upon, sorry P R, A C के करस्पॉन्डिंग नीचे पी आर है, so A C upon P R is equal to यहाँ पे हो जाएगा B C upon Q R, so ये हो जाएगा B C upon Q R. So अगर दो ट्रायंगल सिमिलर होंगे, सो उनके सारे जो साइड्स होंगे जो आपस में करस्पॉन्डिंग होंगे, करस्पॉन्डिंग साइड मतलब जैसे मान लो आपने सिमिलर प्रूफ कर दिया तो एक वाले साइड के जैसा दूसरे वाले ट्रायंगल में कौन सा वाला साइड होगा वो अपॉन में लिख दो, मतलब कि दोनों के बीच का रेशियो निकाल लो, तो सारे ही करस्पॉन्डिंग साइड्स यहाँ पे क्या होते हैं, इक्वल नहीं होते हैं। अगेन मैं रिपीट करूंगा, करस्पॉन्डिंग साइड्स इक्वल नहीं होंगे, वो सिर्फ आपस में एक कॉमन रेशियो शेयर करेंगे। सो ये हो जाएगा uh, when two triangles are similar. So if two triangles are similar, their corresponding, uh, sides, their corresponding sides are in ratio. ठीक है, तो ये हो जाता है। तो ये हमारे सारे करस्पॉन्डिंग साइड्स एक रेशियो शेयर करने लगते हैं। So that is the purpose of finding, uh, proving similarity. Uh, अगर हम दो ट्रायंगल्स को बीच सिमिलैरिटी प्रूव कर देते हैं तो हमें ये चीज़ मिल जाती है कि करस्पॉन्डिंग साइड्स के बीच का रेशियो सेम है, और इसकी हेल्प से हम काफ़ी चीज़ें यहाँ पे निकाल सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। सो यही कैलकुलेशंस हमारे कोर्स में, अ, पूछे जाते हैं। Sir, just asking, can you try 30 minutes computer practice stream every day for us with mix output and small theory and programming question? Uh, Sarthak, I can try, but daily तो पॉसिबल नहीं है, but I will try कि जितना भी, uh, कोशिश कर सकूं, जितनी भी स्ट्रीम्स कर सकूं उसके ऊपर। आप बोल रहे हो तो मैं ट्राई करूंगा उसके ऊपर, ठीक। इसके एक सेकेंड मैं स्लो मोड ऑन कर देता हूँ, आप बोल रहे हो तो एक मिनट। सो स्लो मोड मैं चालू कर दिया है, अभी ठीक है। कैंसिल बोर्ड एग्जाम, अभिरूप कैंसिल नहीं होंगे, होंगे तो है ही है, कब होते हैं बस ये मेन क्वेश्चन है। चलो तो ये हो गया यहाँ पे, ठीक है। ये इतनी चीज़ें I hope आप लोग को क्लियर हो गई होंगी कि सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स में क्या-क्या होते हैं। दो ट्रायंगल्स को सिमिलर करने, प्रूफ करने के लिए हम कुछ रूल्स का यहाँ पे यूज़ करते हैं। अगर इन तीन रूल में से कोई भी रूल आप पकड़ लो, कोई भी रूल आप लगा दो, मतलब दो एंगल से या तो प्रूफ कर दो बराबर, या तो साइड एंगल साइड प्रूफ कर दो बराबर, या फिर तीनों साइड्स को आप बराबर प्रूफ कर दो, तो आप कह सकते हो that both triangles are similar. And अगर सिमिलर हैं, अगर सिमिलर हैं तो क्या चीज़ होती है, all the, uh, corresponding sides share a common ratio. सारे जो करस्पॉन्डिंग साइड्स होते हैं उनके बीच एक कॉमन रेशियो यहाँ पे आ जाता है। So this is the purpose of similarity proving. Proving, uh, जब आप कर देते हो, दो ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूफ कर देते हो, तब आपको ये चीज़ मिलती है और इसी के ऊपर बेस्ड आपसे कैलकुलेशंस यहाँ पे कराए जाएंगे। सो अगर हम कोर्स की बात करें, कोर्स भी देख लेते हैं कि सिमिलैरिटी में आपके कोर्स में क्या-क्या है। सो एक मिनट मैं आप लोगों को कोर्स दिखा देता हूँ, बस एक मिनट।
सो ये आपका सिमिलैरिटी का कोर्स है। अगर सिलेबस की बात करें आईसीएसई में, तो ये आईसीएसई का सिलेबस मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। ये आपका रिड्यूस सिलेबस है, तो इतनी चीज़ें सिमिलैरिटी में है। सो सिमिलैरिटी में देखो, एक तो है comparison of similarity with congruence, comparison with congruence, एक तो ये चीज़ है, अभी ये चीज़ मैं आप लोग को एक्सप्लेन कर दूंगा। और तीन conditions S S S, S A S और ए, तो ये तीन प्रॉपर्टीज़, इनके नाम मैंने अभी आपको बताया, बताया भी कि इनका मतलब क्या होता है। तो ये तीन कंडीशंस आपके कोर्स में है, इनके प्रूफ आपके कोर्स में नहीं है, ऑब्वियसली यहाँ गिवन हुए हैं, गिवन है कि प्रूफ नॉट इंक्लूडेड, इनका प्रूफ आपके कोर्स में नहीं है, आपको सिर्फ इन प्रॉपर्टीज़ के बारे में पता होना चाहिए। उसके बाद एक आपकी प्रॉपर्टी आ जाती है that is basic proportionality theorem, इसकी अभी हम बात करेंगे, ठीक, तो ये भी होगा। और लास्ट आपका है एरियाज ऑफ सिमिलर ट्रायंगल्स, तो एरियाज ऑफ सिमिलर ट्रायंगल्स के बीच क्या चीज़ होती है वो अभी हम देखेंगे। तो इतनी चीज़ें मेन आपके कोर्स में है। बात करें, अ, इन प्रॉपर्टीज़ की, तो ये प्रॉपर्टीज़ के ऊपर कैलकुलेशंस आएंगे, ठीक है। कंपैरिजन के ऊपर कैलकुलेशन नहीं आता, ये चीज़ कैलकुलेशन के लिए नहीं है, फर्स्ट वाला पॉइंट जो है। बस मेन आपके ये हैं, ये हैं और ये हैं, ये तीन चीज़ें आपको आनी चाहिए सिमिलैरिटी चैप्टर में, तो हम इन तीनों की ही यहाँ पे बात करेंगे। प्रॉपर्टीज़ मैंने आपको बता दिया है, सो दिस इज डन, ये हो गया है, इसको ग्रीन टिक लगाते हैं, ये चीज़ बता दी है मैंने। सेकेंड चीज़ अब हम बात करेंगे, अ, कंपैरिजन विद कॉन्ग्रुएंसी, थोड़ी सी इसकी बात कर लेते हैं। ये चीज़ कॉन्ग्रुएंसी के साथ सिमिलैरिटी का क्या रिश्ता होता है, क्या रिलेशन होता है। सो कॉन्ग्रुएंसी अगर किसी ने पढ़ा होगा तो शायद उनको पता हो, कॉन्ग्रुएंसी का मतलब होता है similar in shape and size. अगर आप लोगों ने कॉन्ग्रुएंसी पढ़ा होगा, कॉन्ग्रुएंसी, सो पता होगा कॉन्ग्रुएंसी का मतलब होता है when two shapes, when two figures या फिर टू ऑब्जेक्ट्स आप कह लो, are similar in shape and size. When two objects are similar in shape and size, similar in shape and size. तो दो ऑब्जेक्ट्स जब शेप एंड साइज दोनों में सिमिलर हों, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैंने एक यहाँ पे फिगर ड्रॉ किया, ये सर्कल, ठीक, अगर इसी सेम साइज का, सेम साइज का मैं यहाँ पे सर्कल ड्रॉ कर दूं और दोनों का रेडियस मान लो इसका भी वन सेंटीमीटर है और इसका भी रेडियस वन सेंटीमीटर ही है, तो अगर इन दोनों ऑब्जेक्ट्स का एग्जैक्ट सेम शेप है और सेम साइज है, तब जाके मैं कहूँगा that figure one is congruent to figure two. So अगर ये फिगर वन है, ये फिगर नंबर टू है, तो फिगर वन और फिगर टू को मैं कॉन्ग्रुएंट कब कहूँगा, जब इन दोनों का सेम शेप हो और सेम साइज हो। शेप मुझे सेम दिख रहा है, बोथ आर सर्कल्स, दोनों ही सर्कल्स हैं, ये भी सर्कल है और ये भी सर्कल है। सो बोथ आर सर्कल्स और दोनों सर्कल्स का रेडियस भी यहाँ पे मैंने इक्वल लिया है। So I can say that both the figures have same shape and same size. So मैं कहूँगा कि पहला फिगर कॉन्ग्रुएंट है कॉन्ग्रुएंट के लिए हम इक्वल टू और ये सिंबल लगाते हैं। So both the figures are congruent. Congruent और यहाँ पे कॉन्ग्रुएंसी का मतलब है, कॉन्ग्रुएंट का मतलब है कि दोनों का शेप भी सेम है और साइज भी सेम है, ठीक है। तो कॉन्ग्रुएंसी का मतलब दोनों चीज़ें सेम होनी चाहिए, शेप भी और साइज भी। लेकिन सिमिलैरिटी में थोड़ा सा फर्क आ जाता है, सिमिलैरिटी में थोड़ा सा फर्क आ जाता है। सिमिलैरिटी में हम सिर्फ कहते हैं we only say when two objects, when two objects are similar in shape, when two objects are similar in shape. तो अगर सिर्फ आपका शेप इक्वल है, अगर सिर्फ शेप इक्वल है तब हम कहेंगे कि वो दो ऑब्जेक्ट सिमिलर हैं। मतलब साइज की यहाँ पे कोई बात नहीं है, हो सकता है साइज वहाँ सेम हो, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल ये आपका एक, एक फिगर और हो सकता है दूसरा ये फिगर, तो ये दोनों सिमिलर हैं। उसी तरह अगर एक ये फिगर है और एक ये फिगर है तो ये सारे ही सिमिलर हैं, ये सारे फिगर सिमिलर हैं। So these all figures are similar, why? Because they have same type of shape. उनका शेप सेम है तो यानी कि वो सिमिलर हैं। साइज मैटर नहीं करता, साइज छोटा बड़ा हो सकता है। तो सिमिलर में सिर्फ हम शेप को देखते हैं और कॉन्ग्रुएंसी में हम शेप एंड साइज दोनों को देखते हैं। यही फर्क होता है, कंपैरिजन होता है कॉन्ग्रुएंसी एंड सिमिलैरिटी में। तो हमें कौन सा चैप्टर पढ़ना है? हमें चैप्टर पढ़ना है सिमिलैरिटी। सो सिमिलैरिटी में हम सिर्फ शेप देखेंगे, साइज नहीं देखेंगे। तो शेप एक जैसा हो ऑब्वियसली वो सिमिलर होंगे, ठीक। सो यहाँ पे सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स की हमें बात करनी है, सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स के बारे में पढ़ना है, तो उसके बारे में ये मैंने आप लोग को पूरा कुछ बताया, इतना ही कुछ है इसमें। और बाकी एक और चीज़ रह जाती है, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। कोई बच्चा बोल रहा था स्ट्रीम के शुरू होने से पहले, तो मेन एक चीज़ इसमें आती है बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। वो क्या होती है अभी हम उसको देखते हैं अगला। सो आई होप इतना पार्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो आप लोग चैट में स्पैम करके बता सकते हो यस, ताकि मुझे भी समझ में आए कि हाँ इतना पार्ट आप लोग के समझ में आ गया। So please help with tips for learning trigonometry tables of standard angles and the formulas. और सार्थक, ये तो बहुत ही आसान टॉपिक है, ये तो बहुत ही आसान सी चीज़ है। एंगल्स, चलो ठीक है, मैं किसी एक शॉर्टकट ट्रिक बता दूंगा, एक वीडियो बना दूंगा उसके ऊपर, बहुत, बहुत ही आसान होता है जो आप बोल रहे हो। अगर इसमें प्रॉब्लम है तो मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा पक्का। चलो कमेंट्स आ रहे हैं, मतलब बच्चों को समझ में आ रहा है। सर फर्स्ट वाला समझाओ, फर्स्ट वाला कौन सा? A property. Sir what's your opinion on cancel board exam 2021? बेटा कैंसिल तो नहीं होने चाहिए मेरे हिसाब से, उसका तरीका बदल सकता है, तरीका बदला जा सकता है, आपको बिना बुलाए भी एग्ज़ाम लिया जा सकता है, ये मेरा ओपिनियन है। लेकिन कैंसिल नहीं होना चाहिए ओवरऑल, because बिना एग्ज़ाम लिए पास कर देना that's not the solution.
सर हाइट्स एंड डिस्टेंसेस, ठीक है, करेंगे, हाइट्स एंड डिस्टेंसेस भी कर लेंगे। चलो, सो काफ़ी बच्चों का ये स्पैम आ रहा है, यस, सो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया है अभी। तो अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं एंड इसके बाद हम लोग देखते हैं अ, अगला टॉपिक जो कि है बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, जो कि आपका सिलेबस का थर्ड टॉपिक है। एक टॉपिक हम लोग कवर कर चुके हैं, कंपैरिजन भी मैंने आप लोग को बता दिया सिमिलैरिटी और कॉन्ग्रुएंस में। अ, इसके बाद अगला टॉपिक हमें देखना है बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। अब ये क्या चीज़ होती है इसके बारे में बात करते हैं। So next topic is basic proportionality, basic proportionality theorem. So ये क्या होती है देखते हैं इसको। अ, एक मिनट। सो बात करें बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम की, सो वो ये होती है। आप लोग इसको ज़रा एक बार ध्यान से पढ़ो, ठीक है, एक बार इसको ज़रा ध्यान से पढ़ो, आप लोगों को खुद ही समझ में आ जाएगी ये क्या है। यहाँ पे, यहाँ पे बोला जाता है if a line is drawn, if a line is drawn it to one side of a triangle to intersect the other two sides in distinct points. मतलब यहाँ पे ये कि अगर फॉर एग्जाम्पल हमने एक ट्रायंगल लिया इस तरह, ये हमारा एक ट्रायंगल है और ये देखो यही तो कह रहा है if a line is drawn, uh, to one side of a triangle, ये ट्रायंगल है, to one side of a triangle to intersect the other two sides. मतलब यहाँ पे हमने क्या किया, uh, in distinct points then the, एक second, if a line is drawn parallel, sorry ये पैरेलल था, this is parallel, if a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two sides, मतलब अगर हम इस लाइन के पैरेलल, नीचे वाले साइड के पैरेलल एक अगर लाइन ड्रॉ कर दें इस तरह, जो कि इस ट्रायंगल को कट करके जाए at two distinct point on the other two sides, अगर कुछ ऐसा केस है, यही केस की हम बात कर रहे हैं, if we draw one line which is parallel to the other side and it intersects the two other sides of a triangle, मतलब कि एक साइड के पैरेलल हो ये लाइन, ये जो लाइन हमने ड्रॉ की है ये एक साइड के तो पैरेलल हो नीचे वाले साइड के, और ये दो अलग-अलग पॉइंट्स को कट करती हुई जाए ऑन अ ट्रायंगल, तब हम कहेंगे, अगर मान लो ये पॉइंट्स के हम कुछ नाम दे दें, एक पॉइंट दे दें ए, दूसरे को बी, बी इसको देते हैं, चलो बी सी डी ई, अगर ऐसा कुछ केस है तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम कहते हैं, uh, then the other two sides are divided in the same ratio. इसका मतलब है कि जो ये अदर साइड्स डिवाइड हुए हैं, मतलब कि यहाँ पे अगर हम रेशियो निकालें A D upon A B is equal to बराबर होगा A E upon A C के, मतलब कि ऊपर वाले ट्रायंगल का पार्ट ले लो और पूरा वाला ले लो, उसी तरह इधर ए ई ले लो और पूरा वाला ट्रायंगल का पार्ट ले लो, यानी कि A D upon A B, A D upon A B, ठीक, उसी तरह ए ई अपॉन ए सी, इस तरह हम ले रहे हैं, ठीक है, इज इक्वल टू, अब यहाँ पे इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, is equal to D E upon B C, D E upon B C. तो बेसिकली हमने क्या किया है, यहाँ पे सारे साइड्स को प्रोपोर्शनल शो कर दिया है। सो यही होता है बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, ठीक है, कि अगर एक ट्रायंगल है और वहाँ से एक लाइन ड्रॉ होके आ रही है, एंड ये हाइड हो गया एक सेकेंड पीछे, मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ, रुको, हम्म, तो ये है, अगर एक ट्रायंगल है और वहाँ से एक लाइन ड्रॉ होके आ रही है इस तरह, तो यहाँ पे, अ, जितने भी साइड्स होंगे वो एक प्रपोर मतलब कांस्टेंट रेशियो में, कॉमन रेशियो में कट होंगे। मतलब कि अगर हम एक यहाँ पे रेशियो निकालें ए डी, मतलब कि इतने पार्ट का रेशियो फुल से, उसी तरह A E upon A C, so A D upon A B बराबर होगा ए ई अपॉन ए सी के, बराबर होगा डी ई अपॉन बी सी के। So this is basic proportionality theorem कि if a straight line that is parallel to one side of a triangle and cuts the other two sides, तो वो साइड्स ट्रायंगल के दो साइड्स को एक कांस्टेंट रेशियो में या इक्वल रेशियो में कट करेगी, कांस्टेंट रेशियो में कट करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा A D upon A B is equal to A E upon A C is equal to D E upon B C. So this is the basic proportionality theorem. तो ये बेसिकली सिमिलैरिटी से ही आता है। आप क्या करते हो, आप दोनों ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूव कर देते हो, तो सिमिलर प्रूव हो जाएँगे, तो यहाँ पे ऑब्वियसली दोनों ट्रायंगल्स के जो करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे उनका रेशियो भी, अ, सेम आएगा। सो ये आपका सिमिलैरिटी से ही निकला है, लेकिन एक पर्टिकुलर सिचुएशन पे जब हम इसको लगाते हैं तो इसी को हम बोलते हैं basic proportionality theorem. We call this basic proportionality theorem. ये कुछ नहीं, ये बेसिकली सिमिलैरिटी ही लगी हुई है यहाँ पे, लेकिन बस एक स्पेशल केस पे लगाया है हमने। सो इसको हम बोलेंगे basic proportionality theorem. So I hope ये भी पार्ट क्लियर हो गया होगा कि बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम क्या होती है। अगर इसमें कोई दिक्कत है तो आप लोग मुझे बता सकते हो। बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम मैंने आप लोग को यहाँ पे बता दिया है। सो आई होप ये वाला पार्ट भी आप लोग को क्लियर हो गया होगा अभी। Sir the corresponding sides of similar triangle are in proportion. Yes, proportion में होते हैं या फिर दो, आ, उनका जो रेशियो होता है वो एक, आ, कॉमन होता है, कॉमन रेशियो शेयर करते हैं। मतलब एक रेशियो बराबर होता है दूसरे रेशियो के, मतलब कि प्रोपोर्शनल होते हैं उनके, आ, जो साइड्स के रेशियो होते हैं प्रोपोर्शनल होते हैं।
Sir please send this as PDF. हाँ बेटा, इसीलिए मैं इसको लाइन से लगा रहा हूँ, इसीलिए मैंने उसको लाइन से हटा के इधर लगाया ताकि इसको मैं लास्ट में पीडीएफ फॉर्म में बना के, अ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर सकूँ आप लोग को। सो आई होप इतना पार्ट क्लियर है। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं इसके बाद। यस सर क्लियर। चलो तो इतना पार्ट है, देख लो आपका सिलेबस सामने है, ठीक, जो जो चीज़ें हैं मैं सारी पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये पार्ट भी क्लियर कर दिया है कि बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम क्या होती है। अभी जब इसका यूज़ पड़ेगा तब हम इसका यूज़ भी करेंगे, ठीक। अब लास्ट चीज़ बचती है point number 4, that areas of similar triangles कैसे कैलकुलेट किए जाते हैं, ठीक। सो देखो बहुत ही आसान होता है ये। तो लास्ट हमारा जो टॉपिक है बचा है that areas of similar triangles कैसे कैलकुलेट करोगे। Areas of similar triangles, areas of similar triangles. अब जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने क्या किया, आपने दो ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूव कर दिया। एक ये ट्रायंगल है मान लो फॉर एग्जाम्पल, एक ये ट्रायंगल ए बी सी और दूसरा ट्रायंगल ये, दूसरा ट्रायंगल ये, और हमें पता लग गया है या हमने प्रूव कर दिया है कि जो ये दोनों ट्रायंगल्स हैं ये आपस में सिमिलर हैं। मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर हमने प्रूव कर दिया है कि triangle A B C, triangle A B C similar है ट्रायंगल पी क्यू आर के। सो अगर हमने ये प्रूव कर दिया है, if that is already proved, अगर ये चीज़ ऑलरेडी प्रूवन है, तब यहाँ पे ऑब्वियसली जो इनके साइड्स होंगे वो करस्पॉन्डिंग होंगे। मतलब कि यहाँ पे देन, देन हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे ऑब्वियसली कि यहाँ पे इन दोनों साइड्स जो होंगे करस्पॉन्डिंग साइड्स <clears throat> वो प्रोपोर्शनल होंगे। एक मिनट, <coughs> चलो सर प्लीज़ ओजाइव, विकास बेटा ओजाइव पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप चाहो तो जाके देख सकते हो चैनल पे। चलो तो यहाँ पे अगर हमने इन दोनों को सिमिलर प्रूफ कर दिया है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इन दोनों के साइड्स तो करस्पॉन्डिंग हो जाएंगे, तो यानी कि A B upon P Q will be equal to B C upon Q R is equal to A C upon P R. So यहाँ पे इनके जो करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे वो एक कॉमन रेशियो में आ जाएंगे या प्रोपोर्शनल हो जाएंगे, यानी कि A B upon P Q, A B upon P Q, uh, is equal to B C upon Q R and is equal to A C upon P R. So their sides are proportional. ठीक, तो ये चीज़ तो हो गई। लेकिन अगर हमसे कहा जाए, अगर मान लो हमसे क्वेश्चन में कहा जाए दैट फाइंड द एरिया या फिर, uh, find the area of the या ratio of the area of two triangles, तो यहाँ पे जो पहले वाले ट्रायंगल का एरिया होगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल ए बी सी और जो एरिया होगा सेकंड वाले ट्रायंगल का, उसके बीच भी कुछ रेशियो होगा पी क्यू आर का, तो इनके बीच भी कुछ रेशियो होगा। और जो ये रेशियो होता है ना दोनों ट्रायंगल्स के एरिया के बीच, जो दो ट्रायंगल्स मान लो सिमिलर प्रूफ कर दिए आपने, तो उन दोनों ट्रायंगल्स के बीच के एरिया का, एरिया के बीच एक रेशियो होता है। वो रेशियो क्या होता है कि अगर आप इन दोनों में से कोई भी करस्पॉन्डिंग साइड उठाओ, करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो को यानी कि A B upon P Q को आप क्या कर दो, स्क्वायर कर दो, और बस वही आपका रेशियो होगा area of triangle A B C and area of triangle P Q R के। मतलब साइड्स के बीच तो रेशियो होता है, प्रोपोर्शनल होते हैं साइड्स, जो करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे वो आपस में प्रोपोर्शनल होंगे। अगर उन्हीं में से कोई दो करस्पॉन्डिंग साइड हमने उठाए और उनका स्क्वायर कर दिया, on squaring the corresponding sides आपको मिल जाएगा ratio of the area of first triangle to the area of second triangle. दोनों ट्रायंगल्स के एरिया का आपको रेशियो मिल जाएगा स्क्वायर करने पे। सो सिंपल, आप करस्पॉन्डिंग साइड्स को लो, उनका स्क्वायर कर दो, तो आपको मिल जाएगा एरिया का भी रेशियो। सो ये चीज़ आप याद रखना, एरिया ऑफ टू ट्रायंगल्स या ratio of areas of two triangles ये हो जाता है करस्पॉन्डिंग साइड्स के बीच के रेशियो का स्क्वायर। सो बस इतना ही है एरिया ऑफ सिमिलर ट्रायंगल्स में, ठीक। डिसलाइक वाला फेल होगा एग्जाम में, ऐसी बददुआ मत दो, कोई बात नहीं, अगर किसी को नहीं पसंद आया वो डिसलाइक कर सकता है, ठीक है, कोई बात नहीं। Sir when you will send me, send this as P D F, I missed starting part. बेटा इस वीडियो का एंड होने दो पहले, उसके बाद मुझे बनाना पड़ेगा इसका पीडीएफ, फिर मैं अपलोड करूंगा। तो एटलीस्ट वीडियो के एंड होने के 10 मिनट बाद आप चेकआउट कर लेना, आपको पीडीएफ लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। Sir please do live stream on AP also, ठीक है, ट्राई करते हैं। सो आई होप एरियाज वाला पार्ट भी आप लोग समझ गए होंगे। बस एरिया में एक चीज़ याद रखना कि अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है find the area of the other triangle या फिर दोनों ट्रायंगल्स के एरियाज के बीच का रेशियो पूछा जाता है, तो बस आपको कुछ नहीं करना है, करस्पॉन्डिंग साइड्स उठाओ, जो भी आपको गिवन हो वो वाले करस्पॉन्डिंग साइड्स उठाओ और उनका क्या कर दो, स्क्वायर कर दो। बस जो स्क्वायर करके आएगा, जैसे मान लो अगर one is to two ratio आया था करस्पॉन्डिंग साइड्स का, तो वन इज टू फोर हो जाएगा आपका, अ, एरिया का रेशियो, ठीक। तो रेशियो इस तरह बस आप स्क्वायर करके सीधे सीधे निकाल सकते हो। सर रिप्ले तो रहेगा, हाँ सार्थक बेटा रिप्ले रहेगा, इस बार पूरा लाइव स्ट्रीम है तो इसका रिप्ले रहेगा वीडियो के फॉर्म में। चलो तो ये आपके सारे टॉपिक्स हो गए। सो टॉपिक्स मैंने सारे कवर करा दिए हैं। सो लास्ट टॉपिक यही था सिलेबस का, एरियाज ऑफ सिमिलर ट्रायंगल्स। अब बारी आती है क्वेश्चंस की। So now we will do questions, ठीक। सो अब हम उठाते हैं क्वेश्चंस। तो इतना सारा टॉपिक था सिमिलैरिटी का, इतना आपको पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगा, आगे के जो क्वेश्चंस है वो भी मिल जाएंगे, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप वीडियो मत देखो, ठीक। चलो तो अभी हम लोग एक क्वेश्चन उठाते हैं। In the figure given below, in the figure given below, यहाँ पे एक फिगर है और काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड टाइप का फिगर है। यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें गिवन है A B E F and C D are parallel lines, ठीक। सो यहाँ पे ये वाली लाइन ये वाली लाइन और ये वाली लाइन हमें कहा गया है पैरेलल है, ठीक, are parallel lines. Given that A B is equal to 15 centimetre, marked है यहाँ पे, ए बी बराबर है 15 सेंटीमीटर, ई जी बराबर है 5 सेंटीमीटर के, E B is equal to 5 centimetre, यहाँ पे E G is equal to 5 centimetre ये गिवन है, and G C is equal to 10 centimetre, ये आपको दिया हुआ है G C 10 centimetre, and D C is equal to 18 centimetre, ये वाला साइड आपको 18 सेंटीमीटर दिया हुआ है। So we have to calculate, first हमें कैलकुलेट करना है ई एफ का वैल्यू, ई एफ, ठीक। ई एफ कहाँ पे है? ई एफ मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये हमें वैल्यू फाइंड करना है इसका। सो देखो कैसे करेंगे, अब यहाँ पे बहुत आसान है, यहाँ पे आप समझ लो। ई एफ निकालने के लिए यहाँ पे हमें काफ़ी सारी चीज़ें गिवन हैं, कैसे निकाल सकते हो देखो। ई एफ निकालने के लिए आप कोई दो ट्रायंगल्स को प्रूफ कर दो जिसमें, अ, ई एफ भी आ जाए एक ट्रायंगल में। तो यहाँ पे अगर हम दो ट्रायंगल्स लें तो यहाँ पे हम ट्रायंगल्स ले सकते हैं ये वाले, यहाँ पे हो जाएगा एक आप ट्रायंगल ले लो ये वाला, एक ट्रायंगल ये ई एफ सी, तो एक हो जाएगा ट्रायंगल ई एफ सी, ये हो गया ट्रायंगल। और दूसरा ट्रायंगल अगर हम लें तो दूसरा ट्रायंगल यहाँ पे हमारा हो जाएगा ये वाला ट्रायंगल जी सी डी। चाहे तो इसको बना लो, एक हो जाएगा आपका ई एफ सी, तो इसको मैं यहाँ पे सीधे बना लेता हूँ इस तरह, ये हो जाएगा ई एफ सी, तो इसको मैं ले लेता हूँ ई, इसको मैं ले लेता हूँ एफ साइड, और ये हो जाएगा सी, ई एफ सी वाला ट्रायंगल हो गया, ठीक है। और एक दूसरा अगर मैं जी सी डी वाले ट्रायंगल को सीधा करके बनाऊं, जी सी डी वाले ट्रायंगल को, तो ये हो जाएगा इस तरह जी सी डी, एक मिनट। और यहाँ पे देख लो कौन कौन सी चीज़ें दोनों में इक्वल होने वाली हैं। देखो एक तो आपका ये वाला जो एंगल है वो कर, अ, वर्टिकली अपोजिट होगा इसके, तो ये दो एंगल्स मेरे इक्वल हैं, मुझे दिखाई दे रहा है। तो एक जो मेरा ये वाला एंगल है ये बराबर होगा, अ, इस वाले एंगल के, और दूसरा जो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, एक इस वाले ट्रायंगल का ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है ये बराबर होगा एंगल डी के। सो कहने का मतलब जो एंगल एफ है वो बराबर होगा एंगल डी के, और मतलब कि ये वाला एंगल बराबर होगा एंगल डी के, और जो एंगल जी है जो इधर साइड है ई जी एफ वो बराबर होगा डी जी सी के। तो अगर इन एंगल्स को हम करस्पॉन्डिंग वे में बनाएं तो देखो एंगल ई के करस्पॉन्डिंग कौन है, ई के करस्पॉन्डिंग तो हमें खैर नहीं पता अभी, और एफ के करस्पॉन्डिंग यानी कि इसके करस्पॉन्डिंग कौन सा वाला है, डी वाला। तो जब हम इस ट्रायंगल को बनाएंगे तो इस ट्रायंगल को हम कुछ इस तरह बनाएंगे। जी सी डी को जब हम ड्रॉ करेंगे तो जी सी डी को मैं इस तरह ड्रॉ करूंगा कि एफ के करस्पॉन्डिंग वाला जो एंगल है ये डी, तो इसको मैं यहाँ पे बना लूंगा, ठीक। ये हो गया डी, ये एंगल हो गया करस्पॉन्डिंग टू एफ। उसके बाद अगला कौन सा है, ये जो जी वाला एंगल है ये आपका कॉमन है, जो जी वाला है, तो ये हो जाएगा ई एफ जी था ये, सॉरी ये ऊपर है जी, तो ये हो जाएगा जी वाला एंगल यहाँ पे, ये इसके कॉमन हो जाएगा ये, ठीक। तो यहाँ पे करस्पॉन्डिंग साइड्स के हिसाब से मैंने इस फिगर को बनाया है, तो ये हो जाएगा डी एंड ये हो जाएगा आपका जी, तो जी आपका एक ही साइड रहेगा एंड दूसरा आपका हो जाएगा सी। तो ये दोनों ट्रायंगल्स हमने कुछ इस तरह बना लिए। अब यहाँ देखने में ही लग रहा है कि ये दोनों क्या हैं, सिमिलर होने वाले हैं। क्यों? बिकॉज इन दोनों में दो एंगल्स आपके कॉमन हैं। तो यहाँ पे कैसे इसको प्रूफ करेंगे, देखो यहाँ पे हम सीधे सीधे बताएंगे कि एक तो आपका ये वाला एंगल जो यहाँ पे ये वाला एंगल है ये इक्वल है बिकॉज ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं। तो यहाँ पे मैं कहूँगा in triangle, in triangle E F G and triangle G C D, यहाँ पे क्या क्या बराबर होंगे, देखो दो एंगल्स बराबर हैं, एक आपका बराबर है angle E G F, angle E G F बराबर है एंगल सी जी डी के, ठीक है। तो एंगल ये वाला जी बराबर है इस वाले एंगल के, तो मैंने उसको इक्वल लिख दिया। सेकेंड चीज यहाँ पे क्या इक्वल है, अ, जो ये एंगल एफ दिख रहा है ये वाला, ये वाला बराबर है एंगल डी के, तो यहाँ पे हो जाएगा angle E F G is equal to angle, और ये हो जाएगा सी डी जी। तो यहाँ पे रीजंस आप लिख दोगे, रीजंस मस्ट हैं। तो रीजन पहले वाले का क्या हो जाएगा, पहला वाला हो जाएगा वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये वाले के लिए तो हो जाएगा vertically opposite angle, these are vertically opposite angles. तो जहाँ पे इसको इक्वल लिखा है वहीं पे लिख देना वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, और जो दूसरा है वो आपके ऑल्टरनेट एंगल्स हैं, तो वहाँ पे ऑल्टरनेट एंगल्स हो जाएगा। सो यहाँ पे ये दो चीज़ें हैं, सो हम कहेंगे by A A property of similarity, so by A property of similarity मैं कहूँगा angle, sorry triangle E F G is similar to triangle G C D. और जैसे ही हम इन दो ट्रायंगल्स को सिमिलर कहते हैं, जैसे ही हम इन दो ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूफ करेंगे, अ, वहाँ पे ही मैं यहाँ पे कह सकता हूँ कि इन ट्रायंगल्स के जो करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे वो रेशियो में होंगे। तो यहाँ पे हमें कौन से साइड्स का वैल्यू पता है, तो देखो एक तो हमें यहाँ पे, अ, ई जी का वैल्यू पता है, यानी ई जी ये वाला साइड है पाँच सेंटीमीटर ई जी, ये हमें गिवन है ये चीज़, ठीक। और दूसरा हमें गिवन है जी सी, तो जी सी हमको गिवन है टेन सेंटीमीटर। तो अब देखो सही एकदम आ गया यहाँ पे। और अगली चीज़ हमें क्या गिवन है, ये डी सी एटीन सेंटीमीटर, तो डी सी ये जो है ये एटीन सेंटीमीटर है। सो हमें ये वाला साइड फाइंड करना है, ये हमको निकालना है। तो यहाँ पे करस्पॉन्डिंग साइड्स को आप प्रोपोर्शनल लिख सकते हो। तो यहाँ पे करस्पॉन्डिंग साइड्स कौन कौन से हो जाएंगे, एक तो इसके करस्पॉन्डिंग हो गया ये, तो यानी कि ई जी अपॉन सी जी, तो इसको मैं लिखूंगा ई जी अपॉन, इसको मैं इधर कर देता हूँ गाइस, ठीक, इसके बाद हम आ जाते हैं इधर, तो ये हो जाएगा ई जी अपॉन सी जी, मतलब कि इसके करस्पॉन्डिंग ये वाला side is equal to E F upon C D, E F के करस्पॉन्डिंग सी डी है, ठीक है, फिगर मैंने इसी हिसाब से बनाया है, तो ये हो जाएगा is equal to E F upon C D. तो इन दोनों को करस्पॉन्डिंग प्रूफ कर मतलब लिख देंगे हम, उसके बाद फिर इनके वैल्यूज़ को रख के आप जो साइड आपसे कहा गया है ई एफ निकालने के लिए वो आप निकाल लोगे। तो यहाँ पे हो जाएगा ई जी आपको कितना गिवन है 5, ये हो गया 5, सी जी हमको गिवन है 10, is equal to E F हमको निकालना है, is equal to E F upon C D, C D हमें गिवन है 18। सो ये आ गया। अभी यहाँ पे हम इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, एटीन को इधर ले आओ, so E F is equal to हो जाएगा ये eighteen by two, so is equal to nine centimetre. तो ये आ जाएगा आपका ई एफ बराबर नाइन सेंटीमीटर, नाइन सेंटीमीटर, ठीक है। अब फर्स्ट पार्ट तो आ गया, फर्स्ट पार्ट हो गया। अभी हमें निकालना है second part. Second part is A C, A C का वैल्यू निकालना है। अब ए सी सबसे पहले तो देखो है कहाँ पे, ए सी जो आपका साइड है वो है कहाँ पे, वो है यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा सा-, जो पार्ट है ये है आपका ए सी। तो सोच के देखो ए सी आपका कौन से ट्रायंगल में लाई कर रहा है, ठीक है, ए सी आपका कौन से ट्रायंगल में लाई कर रहा है, ये जो नीचे साइड वाला ट्रायंगल दिखा हुआ है इसमें लाई कर रहा है। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर सकता हूँ बीपीटी का, क्योंकि इस वाले ट्रायंगल में मुझे दिखाई दे रहा है कि एक लाइन भी जा रही है होके, ठीक है। सो यहाँ पे एसी को निकालने के लिए यहाँ पे हम बीपीटी का यूज़ करेंगे और इसको मैं थोड़ा सा सही तरीके से ड्रॉ कर लेता हूँ। सो सेकेंड पार्ट मेरा यहाँ से होगा, सेकेंड पार्ट के लिए यहाँ से मैं करूँगा, देखो इस तरह। सबसे पहले मैं ये ट्रायंगल ड्रॉ कर लूँगा सीधे करके इस तरह स्ट्रेट, ठीक, ये हो गया। अब इसको मैं यहाँ पे दे दूंगा ये सी, ये सबसे ऊपर वाला साइड, ये हो गया ए, ये हो गया बी, यही हमें गिवन है 15 सेंटीमीटर। उसके बाद यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ है ई एफ, ये हो जाएगी ई एफ, और यहाँ पे वैल्यूज हमें गिवन है, ये जो E F, sorry E C जो हो जाएगा ये इतना, ये हो जाएगा आपका पाँच प्लस दस पंद्रह, यानी कि ई सी आपको गिवन है 15 सेंटीमीटर, और ई एफ का वैल्यू जस्ट हमने अभी निकाला है, ये हमें गिवन है 9 सेंटीमीटर, ये हमको 9 पता है, ठीक। तो हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है यहाँ पे, हमें निकालना है ए सी का वैल्यू, ठीक है। तो हमें ए सी का वैल्यू निकालना है, so we have to find A C. So A C is equal to question mark. So अगर आप इस फिगर को देखो, ये मैंने कहाँ से निकाला है, ये मैंने बस इत-, इस वाले फिगर में से इस ट्रायंगल को निकाल लिया है जो साइड में है। तो यहाँ से इसको निकालने का फ़ायदा ये हुआ कि अब मुझे साफ दिखाई दे रहा है कि ये कौन सा केस है, ये आपका, अ, जो बीपीटी था, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, उससे सॉल्व हो सकता है। तो यहाँ पे मैं कहूँगा, अ, बाय BPT, basic proportionality theorem, जो इसके करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे, वो जो इसके करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे वो, अ, एक प्रोपोर्शन में होंगे या फिर कॉमन रेशियो शेयर करेंगे। तो यहाँ पे इसके साइड्स को हम प्रोपोर्शनल कह सकते हैं, यानी कि, यानी कि अगर हमें AC निकालना है तो यहाँ पे मैं कहूँगा दैट AC जो पूरा वाला साइड है ये AC, AC के करस्पॉन्डिंग क्या होगा, EC। So AC upon EC, AC upon EC will be equal to AC, मैंने बड़ा वाला साइड पहले लिया था, AC upon EC is equal to AB upon EF, बड़ा वाला साइड अपॉन छोटा वाला साइड जो करस्पॉन्डिंग वाले हैं। सो AC upon EC जो है वो बराबर होगा AB upon EF के, will be equal to AB upon EF। ठीक, तो ये बे-, अ, हमने बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम का यूज़ किया। फिर से देख लो, ये पूरा जो साइड है इसका रेशियो इस छोटे वाले करस्पॉन्डिंग साइड के साथ बराबर होगा ए बी इस बड़े वाले साइड का रेशियो इस छोटे वाले साइड के साथ। तो ये बीपीटी हमने लगाया, इससे सीधे सीधे से आंसर आ जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे ए सी हमको गिवन है कितना, ए सी हमको सॉरी निकालना है, ए सी, ई सी हमको कितना गिवन है 15, अ, ए बी हमको कितना गिवन है 15, और यहाँ पे ई एफ हमें कितना गिवन है, ये हमें गिवन है 9। एंड एक मिनट, हम्म, ठीक है, सही है। तो यहाँ पे, यहाँ पे ए सी कितना आ जाएगा, ए सी, एक मिनट गाइस कुछ गड़बड़ मैंने लिख दिया क्या, ए सी, एक मिनट, हम्म, ठीक है, सही है। अब इसी को बस सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक, तो ये हो जाएगा A C is equal to, यहाँ पे आप कैंसिल आउट कर दो 3 से, तो ये आ जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ये आ जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, इधर ले आओ 15, तो ये हो जाएगा five by three into fifteen, तो बस कैंसिल कर दो इसको, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, और ये फाइव फाइव ज़ा कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा five into five is equal to twenty five. So simple है, आ गया ये A C is equal to twenty five centimetre. So A C यहाँ पे आ जाएगा, ए सी का जो वैल्यू आएगा वो आ जाएगा 25 सेंटीमीटर। सो इस तरह कुछ सॉल्व हो जाएगा ये वाला क्वेश्चन।
सो आई होप ये वाला क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। तो पहला वाला पार्ट जो था उसमें हमने सिमिलैरिटी से निकाला, और जो सेकंड वाला पार्ट था इस क्वेश्चन का, वहाँ पे क्योंकि हमें दिखाई दे रहा था कि एक ट्रायंगल है और उसमें एक लाइन कट करके जा रही है, पैरेलल है वो भी बेस के, तो वहाँ पे हमने सिमिलैरिटी की जगह बीपीटी का यूज़ कर लिया। बीपीटी सीधे सीधे आपको बता देता है कि, अ, आंसर क्या आएगा, ठीक है। बीपीटी आप डायरेक्ट लगा सकते हो, उसमें प्रूविंग नहीं करना पड़ता है। सो इस तरह हम इसको निकाल लेंगे। सो आई होप ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा सबको। Sir Y A B upon E F, Y A B upon E F, बेटा मैंने आप लोग को, अ, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम बताया था ना, ये बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम अभी ऊपर बताया था कि अगर ऐसा होता है, अगर इस तरह का कोई केस होता है जब भी एक ट्रायंगल है और उसके एक साइड के पैरेलल एक लाइन कट करके जा रही है, तो वहाँ पे, अ, वहाँ पे क्योंकि जो ये वाला ट्रायंगल है ये सिमिलर होता है, ये वाला जो ऊपर वाला ट्रायंगल होता है, छोटा वाला ट्रायंगल ए डी ई, ये सिमिलर होता है ट्रायंगल ए बी सी के। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे सारे करस्पॉन्डिंग साइड्स इनके, अ, जो होते हैं वो करस मतलब प्रोपोर्शन, अ, कॉमन रेशियो में आ जाते हैं, मतलब प्रोपोर्शनल होते हैं आपस में। तो यहाँ पे अगर ये इस, अ, मतलब ऐसा कोई केस है जहाँ पे एक ट्रायंगल है, उसमें एक ऐसे लाइन ड्रॉ करके जा रही है, कट करके जा रही है उस बड़े ट्रायंगल को एक छोटे ट्रायंगल में, तो यहाँ पे हम कहते हैं कि इन दोनों के जो साइड्स हैं, जो ऊपर वाले छोटे ट्रायंगल के साइड्स हैं और जो बड़े वाले ट्रायंगल के साइड्स हैं, वो आपस में क्या होते हैं, प्रोपोर्शनल होते हैं। मतलब कि, अ, अगर आप लोगे ए बी बड़ा वाला साइड, उसके करस्पॉन्डिंग ले लो A D, so A B upon A D बराबर हो जाएगा ए सी अपॉन ए ई के बराबर हो जाएगा, अ, B C upon D E के। तो वही चीज़ है कि करस्पॉन्डिंग साइड्स यहाँ पे प्रोपोर्शनल हो जाते हैं, ठीक है। तो बीपीटी मैंने वहाँ पे लगा दिया है। बीपीटी में क्या होता है, आप सीधे सीधे सिमिलैरिटी प्रूव नहीं करनी होती, आप सीधे सीधे कह सकते हो कि ये जो दो ट्रायंगल्स हैं इनके करस्पॉन्डिंग साइड्स, अ, सिमिलर होने वाले हैं, यानी कि ए बी बड़ा वाला साइड अपॉन ए डी जो छोटा वाला साइड है ऊपर बराबर होगा ए सी अपॉन ए ई के बराबर होगा बड़ा वाला side B C upon D E के, ठीक है। तो इस तरह आप लिख सकते हो। चलो, सो आई होप ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा सबको, ठीक है। सो इस तरह इसको हमने सॉल्व कर लिया है। अभी हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन नंबर वन नहीं था, टू था, वन वाले में कुछ दिक्कत आ गई थी। इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री। एक मिनट में क्वेश्चन लोड कर रहा हूँ और ये बोर्ड का क्वेश्चन है। देखो बोर्ड में, अ, बहुत ट्रिकी क्वेश्चन वैसे नहीं आता है, ठीक है। आप लोग की बुक में काफ़ी एक से एक अच्छे अच्छे क्वेश्चंस दिए होंगे, बट बोर्ड में ज़्यादा ट्रिकी क्वेश्चन नहीं आता है उस तरह का, बहुत ज़्यादा अ, मतलब ऐसा नहीं होगा कि एक ही क्वेश्चन में बहुत सारी चीज़ें बता दी गई हैं, इतना सब तामझाम कर दिया गया, इतना क्वेश्चन टफ नहीं आता है सिमिलैरिटी से। सिमिलैरिटी के क्वेश्चंस थोड़ा सा ईजी आते हैं अगर हम बोर्ड्स की बात करें तो। एक मैंने बोर्ड का क्वेश्चन लिया है ताकि आप लोग को आइडिया लग जाए कि बोर्ड में किस तरीके के लेवल के क्वेश्चंस आने हैं, ठीक। तो एक हम लोग का ये वाला क्वेश्चन है, ये आपका 2006 के बोर्ड के क्वेश्चन में आया है एंड इसको चलो अभी देखते हैं कैसे होगा ये, ठीक। सो यहाँ पे है in a figure 1 given below PB and QA are perpendiculars to the line segment AB. If PO is equal to 6 centimeter and QO is equal to 9 centimeter and the area of triangle POB is equal to 120 centimeter square, find the area of triangle QOA. So we have to find the area of triangle QOA. ठीक है, सो यहाँ पे हमें QOA triangle का एरिया बताना है। सो यहाँ पे हम कौन सा वाला प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे जो मैंने लास्ट में आपको बताया था कि ट्रायंगल्स के एरिया के बीच क्या चीज़ होती है। तो यहाँ पे हमें ट्रायंगल के एरिया को बताना है। हमें क्या गिवन है, हमें गिवन है एरिया ऑफ ट्रायंगल POB, यानी कि POB इस वाले ट्रायंगल का हमको एरिया पता है। हमें किसका निकालना है, हमें इस वाले ट्रायंगल का एरिया निकालना है। सो, कैसे निकालेंगे, अ, अगर हम दोनों ट्रायंगल्स को आपस में सिमिलर प्रूफ कर दें, अगर सिमिलर प्रूफ कर देंगे तो उनके एरिया के बीच कुछ रेशियो भी आ जाएगा। अगर एरियाज के बीच रेशियो आ जाएगा तो हम एरिया को ऑब्वियसली निकाल लेंगे। सो, यहाँ पे हमें बेसिकली इस वाले ट्रायंगल को, जो ये वाला ट्रायंगल है, इस वाले ट्रायंगल को सिमिलर प्रूफ करना पड़ेगा इस वाले ट्रायंगल के साथ, ठीक। तो लग जाते हैं सिमिलर प्रूफ करने पे। So we have to prove, we have to prove that triangle POB is similar to triangle OAQ, मतलब कि इस वाले ट्रायंगल को इस वाले ट्रायंगल को हमें सिमिलर प्रूफ करना है। तो एक चीज तो मुझे दिखाई दे रही है that angle A और एंगल बी दोनों ही 90 डिग्री हैं, तो वन एंगल is same. और दूसरी चीज जो मुझे दिखाई दे रही है दैट ये वाला एंगल बराबर होगा इस वाले एंगल के, because they both are vertically opposite angles. So यहाँ पे हमारा सॉल्यूशन कुछ ऐसे स्टार्ट होगा, हम कहेंगे in triangle AOQ and दूसरा वाला ऊपर वाला ट्रायंगल कौन सा है, ट्रायंगल POB। जो पहली चीज मुझे दिखाई दे रही है that angle AOQ is equal to angle POB, क्यों बराबर है, because they both are vertically opposite angles. सीधे सीधे दिखाई दे रहा है that these are vertically opposite angles. Second चीज जो मुझे दिखाई दे रही है that angle A जो है वो बराबर है एंगल बी के इक्वल टू 90 डिग्री, ठीक, ये भी हमको क्वेश्चन में ही गिवन है। सो यहाँ पे दो एंगल्स बराबर मिल गए। सो यहाँ पे मैं कहूँगा by angle angle property of similarity, by angle angle property, अ, जो ट्रायंगल AOQ होगा A O Q वो सिमिलर होगा is similar to triangle P O B. और जैसे ही इन दोनों ट्रायंगल्स को हम सिमिलर प्रूफ करेंगे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम कह सकते हैं दैट दोनों ट्रायंगल्स के जो साइड्स होंगे वो आपस में क्या होंगे, प्रोपोर्शनल होंगे, यानी कि करस्पॉन्डिंग साइड्स जो इनके होंगे प्रोपोर्शनल होने वाले हैं। तो अगर आपको पता लगाना है कि करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे कौन-कौन से, तो बस इसको आप कुछ इस तरीके से बना लो। एक ट्रायंगल बना लो ये वाला, एक ट्रायंगल हो गया ये वाला, ये हो गया ए इधर बना लो, ये हो गया ए, ये हो गया ओ, ये हो गया क्यू, ए ओ क्यू, और इसी जैसे इसको बना लो। बस ध्यान रखना कि एंगल्स जो सेम वाले हैं वो एक तरफ ही रहें। तो एंगल ए 90 डिग्री है तो 90 डिग्री वाला इधर बनाओ, ये हो जाएगा आपका बी। ठीक, यही ट्रिक होती है। आप फिगर अगर सही से बना लोगे तो आपको सिमिलैरिटी प्रूफ करने में कंफ्यूजन नहीं होगा। तो एक फिगर मेरा ये है, इसी के राइट में मैंने ऐसे ही फिगर बना लूँगा। तो ये बी वाला एंगल यहाँ पे रखूँगा ताकि मुझे आइडिया रहे कि ए के करस्पॉन्डिंग बी है। उसी के साथ साथ ओ वाला जो एंगल है ये वाला, इसके सिमिलर कौन सा होगा, इधर वाला ये वाला ओ वाला एंगल। तो मैं ओ को यहाँ पे ऊपर ही रखूँगा तो ये हो जाएगा ओ। बचा कौन सा, पी वाला एंगल, तो पी वाला एंगल आप यहाँ बना लो, पी वाला एंगल हो जाएगा यहाँ। तो एक हो जाएगा क्यू ओ ए और एक हो जाएगा पी ओ बी। तो यहाँ पे सिमिलर वाले जो सेम वाले एंगल्स थे वो मैंने करस्पॉन्डिंग वे में बनाए हैं। तो यहाँ पे सीधे सीधे प्रूव हो जाएगा, अ, कि यहाँ पे, अ, जो इनके करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे वो प्रोपोर्शनल होंगे। कैसे होगा देखो, यहाँ पे हो जाएगा Q O, Q O upon P O, ये दोनों आपस में करस्पॉन्डिंग है, मतलब कि ये साइड इसके करस्पॉन्डिंग है, और ये बराबर होगा ओ ए अपॉन ओ बी के, इज इक्वल टू जो नीचे वाले साइड हैं ये आपस में प्रोपोर्शनल होंगे, करस्पॉन्डिंग होंगे, तो यानी कि ये इक्वल हो जाएगा Q A upon P B के। तो अगर डायग्राम्स को आप करस्पॉन्डिंग वे में बनाओगे तो इससे फ़ायदा ये होता है, इससे फ़ायदा ये हो जाता है कि आपको साइड्स, करस्पॉन्डिंग साइड्स बहुत ही आसानी से दिख जाएंगे। ठीक, तो यहाँ पे ये सारे साइड्स करस्पॉन्डिंग होंगे। अब यहाँ पे हमें क्या निकालना है, हमें तो एरिया निकालना है, तो पहले तो करस्पॉन्डिंग साइड्स के बीच का, आ, वो निकाल लेते हैं कि कौन-कौन से साइड्स हमें यहाँ पे गिवन है। तो एक हमें गिवन है पी ओ छः सेंटीमीटर, तो पी ओ यानी कि ये वाला साइड है छः सेंटीमीटर, और हमें गिवन है क्यू ओ, क्यू ओ हमें गिवन है nine centimetre. So P O, P O ये है, यहाँ पे लिख देते हैं, पी ओ हमें गिवन है सिक्स सेंटीमीटर एंड क्यू ओ ये हमें गिवन है नाइन सेंटीमीटर। ठीक, तो ये दो साइड्स हमें गिवन है, और हमें गिवन है the area of triangle P O B is equal to one twenty centimetre square. ठीक, तो हमें इस वाले का एरिया भी गिवन है, area of triangle P O B is equal to one twenty centimetre square. ठीक, सो अब हमें पता है कि कोई भी दो ट्रायंगल्स अगर सिमिलर होते हैं, if two triangles are similar, then उनके बीच का जो एरिया होता है, उनके बीच जो रेशियो होगा वो इनके करस्पॉन्डिंग साइड्स के, अ, रेशियो के स्क्वायर के बराबर होगा। तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ that area of triangle A O Q upon area of triangle Area of triangle P O B जो होगा वो बराबर होगा, कौन सा वाला साइड देखो आपको गिवन है, आपको ओ क्यू गिवन है और ओ पी गिवन है, यानी कि ये Q O and P O. तो यहाँ पे आपको ये दो साइड्स गिवन है, तो यहाँ पे ही हो जाएगा Q O upon P O, Q O upon P O का स्क्वायर। तो एरिया जो होता है करस्पॉन्डिंग साइड्स के एरिया, अ, रेशियो के स्क्वायर के बराबर होता है। तो यहाँ पे बस आप क्या करो, वैल्यूज को रख दो। एक तो हमें एरिया ही गिवन है यहाँ पे, area of triangle P O B 120 centimetre square. So triangle P O B का एरिया रख देंगे 120 centimetre square, 120 centimetre square. Area of triangle A O B, A O Q हमें निकालना है, area of triangle A O Q हमें निकालना है, और Q O upon P O, तो क्यू ओ हमें दिया है 9 सेंटीमीटर और पी ओ हमें दिया है 6 सेंटीमीटर, और इसका हमें कर देना है स्क्वायर। तो बस इसी को सॉल्व कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। सो ये हो जाएगा area of triangle A O Q is equal to nine nine ज़ा एट्टी वन, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स और इंटू वन ट्वेंटी। तो ये आ जाएगा कितना, इसको सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा 6 से काट दो, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व जीरो। फिर आप थ्री टू से कैंसिल कर दो, ये हो जाएगा 3 और ये हो जाएगा 10, और 3 से कैंसिल कर दोगे ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। तो ये आ जाएगा आपका 270 centimetre square. So area of triangle A O Q कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 270 centimetre square. Uh, Sarthak, congratulations for 70,000 subs. Uh, thank you बेटा, thank you so much Sarthak, thank you. Harsh, thank you बेटा, थैंक यू। <laughs> सारे मेंबर्स का स्पैम है। Sameer thank you, Sarthak thank you. चलो सारे मेंबर्स को थैंक यू विश के लिए। चलो तो आई होप ये वाला क्वेश्चन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यहाँ पे हमसे एरिया पूछा गया था और हमने यहाँ पे देखो एरिया को निकाल दिया है। सो बोर्ड का क्वेश्चन था, आसान था। अभी देखते हैं अगला क्वेश्चन। सो अगला क्वेश्चन हमारा होने वाला है ये। गाइस आप लोग भी क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो, अगर कोई दिक्कत आए तो आप लोग मुझे कम, अ, चैट में लिख के बता सकते हो कि ये प्रॉब्लम है, ये नहीं समझ में आया, तो मैं उसको दोबारा से एक्सप्लेन कर दूंगा। Aryan, Aryan Kumar thank you. Guys हमारे 70 के सब्स कंप्लीट हो गए हैं, सो उसके लिए thank you to all of you जितने भी लोग इस चैनल से जुड़े हो। आप लोग के बिना तो ये मुमकिन नहीं हो पाता गाइस। एंड कोशिश करो, अगर चलो कोई बात नहीं, वो अपने टाइम से हो जाएगा, लेकिन कोशिश करो, अ, इस चैनल के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी थोड़ा बहुत बताओ, अगर उनको थोड़ा हेल्प चाहिए हो तो इस चैनल को वो देख सकते हैं, ठीक है। इससे दोनों, अ, मतलब उनका भी बेनिफिट होगा, ठीक है।
तो आप एक काम कर सकते हो आप इस चैनल के लिए कि आप इस चैनल को, अ, अपने दोस्तों को भी इस चैनल के बारे में बताओ, ठीक है। उससे फ़ायदा क्या होगा, उससे उन लोग को भी पता लगेगा इस चैनल के बारे में, वो भी देखेंगे तो उनके लिए, अ, एग्जाम टाइम पे काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल कंटेंट शायद है उनके लिए मिल जाए उनको, तो उनका भी बेनिफिट होगा, ठीक है। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 4। अगला क्वेश्चन है, अ, sir may I kill Streamlabs? नहीं बेटा आर्यन। चलो अभी करते हैं इस क्वेश्चन को। ये आपका 2008 का क्वेश्चन आया हुआ है एंड अभी हम इस वाले क्वेश्चन को करेंगे। सर कब से न्यू क्लास ओपन कर रहा है क्या? सर जी मेरा नाम ले लो, ए डबल के गुर्जर, नाम ले लिया हमने आपका। सर मेटलर्जी पर वीडियो बनाओ प्लीज़। ठीक है बेटा, कोशिश करते हैं, बनाएंगे जल्दी। Sir this is my first class. अच्छा तो आप शुरू से इसको देख लेना। चलो तो अभी करते हैं ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4। गाइस आप लोग भी क्वेश्चन को लगाओ, अगर आपका आंसर आ जाता है तो आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हो, मैं आपको शाउट आउट दूंगा। सर मुझे class 10 pre boards computer applications में 93 मिला, how can I take it to 100? अ, मेहनत करो बेटा, उसके लिए मेहनत करो, मेहनत करो, प्रैक्टिस करो, जितने प्रोग्राम सॉल्व कर सकते हो सॉल्व करने की कोशिश करो। चलो तो अभी हम लोग करते हैं question number 4 and in triangle A, यहाँ पे हमें गिवन है in triangle A B C A P is to P B is equal to two is to three. मतलब यहाँ पे हमें रेशियो दिया है in triangle A B C, A B C वाले ट्रायंगल में A P is to P B का रेशियो है two is to three, A P is to P B यानी कि ये अगर 2 है तो ये 3 होगा, मतलब रेशियो हमें यहाँ पे गिवन है, हमें एज सच कोई साइड का लेंथ नहीं पता है। और देन हमें बताया गया है that P O is parallel to B C, P O जो है वो पैरेलल टू बी सी है, तो मुझे यहाँ पे बी पी टी वाला केस भी दिखाई दे रहा है, and is extended to Q so that C Q is parallel to B A, so that C Q is parallel to B A. Find the area of triangle A P O. Now we have to find the area of triangle APO upon area of triangle ABC. तो देखो जो चीज़ आपको निकालनी है ना, आपको एरियाज के बीच का रेशियो निकालना है। सो यहाँ पे देख लो दोनों चीज़ें हैं क्या क्या। एक आपका APO triangle है, APO ये वाला ट्रायंगल हो गया, ये APO वाला ट्रायंगल हो गया, और दूसरा आपका एरिया ऑफ ट्रायंगल ABC है, वो आपका पूरा ये वाला ट्रायंगल हो गया। तो बेसिकली दोनों ट्रायंगल्स के बीच के एरियाज, सॉरी दोनों ट्रायंगल्स के एरियाज के बीच का रेशियो आपसे पूछा गया। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इसके लिए पहले दो ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूव करना पड़ेगा। सिमिलर प्रूव होगा तो उसके साइड्स मिलेंगे आपको, करस्पॉन्डिंग साइड्स के बीच का रेशियो मिलेगा, उसका स्क्वायर कर देंगे तो आपको एरिया के बीच के रेशियो का मतलब वैल्यू मिल जाएगा, एरियाज के बीच का रेशियो मिल जाएगा। तो यहाँ पे इन्हीं दो ट्रायंगल्स को उठाओ और इनको सिमिलर प्रूव करो। तो हम कहेंगे फर्स्ट पार्ट के लिए in triangle A P O and triangle A B C. तो ए पी ओ और ए बी सी में देखो क्या-क्या चीज़ें बराबर हैं, काफ़ी चीज़ें बराबर हैं। अ, अगर यहाँ पे पी ओ और ये बी सी, अगर ये दोनों पैरेलल हैं, अगर ये वाले लाइन ये वाली लाइन के पैरेलल है, तो यहाँ पे एक तो आपका ये वाला एंगल जो एंगल पी है ए पी ओ, ये बराबर हो जाएगा एंगल ए बी सी के। तो पहली चीज़ एंगल ए पी ओ बराबर हो जाएगा एंगल ए बी सी के। Why these are equal? Because वो पैरेलल लाइन्स है और ट्रांसवर्सल कट करती हुई जा रही है, तो ये करस्पॉन्डिंग एंगल्स है, these are corresponding angles, so these are corresponding angles, ठीक। और दूसरा आपका ये वाला एंगल जो है, ये वाला एंगल बराबर हो जाएगा इसके, ठीक। तो या तो आप इसको ले लो या फिर दोनों ट्रायंगल्स में ये एक आपका कॉमन एंगल हो जाएगा, ये हमारा कॉमन एंगल हो गया, ठीक, एंगल ए। तो आप आसानी के लिए कॉमन एंगल ए ले लो, तो ये हो जाएगा angle A is equal to angle A और ये हो जाएगा कॉमन, तो this is common angle. So यहाँ पे दो एंगल्स हमारे कॉमन आ गए। XP Saurabh, thank you for the twenty rupees super chat, thank you. चलो तो ये हमारा हो जाएगा, यहाँ पे दो, दो एंगल्स हमें मिल गए। सो यहाँ पे हम कह सकते हैं by A A property, by A property of similarity, by A property of similarity क्या हो जाएगा यहाँ पे triangle A P O is similar to triangle A B C. तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर प्रूव हो गए। तो सिमिलर प्रूव हो गए मतलब कि उनके जो करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे वो भी यहाँ पे एक रेशियो में आ जाएँगे। तो यानी कि बाय सिमिलैरिटी हम कह सकते हैं, बाय सिमिलैरिटी हम कह सकते हैं कि इनके जो करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे वो एक कॉमन रेशियो शेयर करेंगे, ठीक। तो उसको मैं यहाँ पे नहीं लिख रहा हूँ, हमें यहाँ पे एरिया से मतलब था, हमें यहाँ पे एरिया से मतलब था। तो एरिया यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिख देते हैं area of triangle A P O upon area of triangle A B C. तो ये हो जाएगा इक्वल टू इनके करस्पॉन्डिंग साइड्स उठाओ कोई एक, आप ए पी वाले में से उठा लो तो ए पी वाले का करस्पॉन्डिंग साइड ए पी उठा लो, ठीक। और ए पी के करस्पॉन्डिंग जो ए बी सी बड़े ट्रायंगल में है वो क्या है, वो है ए बी। तो यहाँ पे ए पी और ए बी सी में से एक एक करस्पॉन्डिंग साइड उठा लो, ये हो जाएगा A P upon A B, A P upon A B. और मैंने बताया था कि एरिया जो होता है वो करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो का स्क्वायर के बराबर होता है। तो एरिया के बीच का रेशियो क्या हो जाएगा, करस्पॉन्डिंग साइड्स के बीच के रेशियो का स्क्वायर। तो यहाँ पे स्क्वायर लगा दिया, ठीक। तो हमसे यही पूछा गया था और यहाँ पे ए पी और ए बी दोनों का वैल्यू आपको क्वेश्चन में दे रखा है। सो यहाँ पे ए पी जो है, ए पी तो आपका हो जाएगा टू, ए पी तो आपको टू दे रखा है, लेकिन नीचे जब ए बी का वैल्यू रखोगे तो ए बी हमको नहीं पता, ए बी का वैल्यू हमें अभी नहीं पता। तो यहाँ पे हम एक ट्रिक लगा सकते हैं, यहाँ पे हम लिख सकते हैं ए पी को तो ए पी लिखा रहने दो, लेकिन ए बी के लिए हम यहाँ पे लिख सकते हैं A P plus P B. A B के लिए ए पी जो है, जो ए बी वाला लाइन है, तो वो मिलके बना है ए पी से और पी बी से। तो ए पी और पी बी जुड़ के बना लेंगे ए बी। तो ए पी प्लस पी बी का लेंथ मिल के बना रहा है ए बी को। तो यहाँ पे मैंने ए बी को ब्रेक कर दिया ए पी प्लस पी बी में, ठीक। तो यहाँ पे, यहाँ पे ए पी का वैल्यू हो जाएगा two, A P plus P B, A P आपका टू है तो ये हो जाएगा two plus B, P B आपका थ्री है, तो ये हो जाएगा two upon two plus three, और ये हो जाएगा, आगे ही लिख देता हूँ यहाँ पे, तो ये हो जाएगा टू का स्क्वायर फोर और नीचे हो जाएगा थ्री टू फाइव, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। सो ये हो जाएगा four is to twenty five. So four is to twenty five will be the correct answer of the first part of this question. तो पहले पार्ट का आंसर हो जाएगा four is to twenty five. I hope समझ में आ गया होगा आप लोग को। सो, इसके बाद हम लोग देखेंगे सेकेंड पार्ट। इसके बाद, इसके बाद हम लोग देखेंगे सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट में हमें निकालना है area of triangle A P O to area of triangle C Q O. अब हमें निकालना है ए पी ओ का जो, uh, मतलब ए पी ओ वाले ट्रायंगल का जो एरिया है उसका रेशियो हमें निकालना है सेकेंड पार्ट में एरिया ऑफ ट्रायंगल CQO के साथ। अब सी क्यू ओ कौन सा है, ये वाला, सी क्यू ओ ये वाला है। तो आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पे इन दोनों ट्रायंगल्स को, एक इसको और एक इसको, आपको सिमिलर प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा। तो कैसे करना है चलो देखते हैं। तो यहाँ पे मैं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ इसके बाद, ठीक। अब यहाँ पे हम लोग सेकेंड पार्ट करते हैं यहाँ से। तो सेकेंड पार्ट में हमें क्या करना है, हमें इन दोनों ट्रायंगल्स को लेना है। तो यहाँ पे पहले इन दोनों ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूफ करना पड़ेगा। तो कैसे होगा देखो, एक आपका ट्रायंगल है ए पी ओ और दूसरा आपका ट्रायंगल है सी क्यू ओ। तो एक ये वाला ट्रायंगल ए पी ओ और दूसरा सी क्यू ओ। तो यहाँ पे कुछ आपको चीज़ें सेम प्रूफ करनी पड़ेंगी। सेम मुझे यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, एक तो ये वाला एंगल बराबर है इस वाले एंगल के, यानी कि एक एंगल आपको मिल गया वर्टिकली ऑपोजिट एंगल जो कि दोनों ट्रायंगल्स में सेम है। और क्योंकि, अ, यहाँ पे ये दोनों ट्रायंगल्स आपके सेम हो गए, सॉरी एंगल सेम हो गए, और यहाँ पे हमको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे हम्म, यहाँ पे हमें मिल जाएगा ये जो एंगल ए है ना, ये वाला एंगल ए इक्वल टू मिल जाएगा angle C. Why? Because these two are, these two are alternate angles. अगर आप इस लाइन को एक्सटेंड करो तो क्या होता है, ऑल्टरनेट एंगल्स ये होते हैं। अगर दो पैरेलल लाइंस हैं, जैसे मान लो ये पैरेलल लाइंस हैं और यहाँ पे हम एक ट्रांसवर्सल खींच रहे हैं, तो ये वाला एंगल बराबर होता है ये वाले एंगल के, ये आपके होते हैं alternate angles, these are alternate angles. तो यहाँ पे ये वाला एंगल जो है, एंगल ए जो है, ये आपका ऑल्टरनेट एंगल है इस वाले सी वाले एंगल के साथ। तो इसको मैं अलग कलर से ही बना देता हूँ। तो ये वाला एंगल ऑल्टरनेट एंगल है इस वाले एंगल के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे हम दो एंगल्स लेंगे दोनों ट्रायंगल में, तो यहाँ पे हो जाएगा, देखो हम कहेंगे in triangle A P O and triangle C Q O. तो इन दो ट्रायंगल्स में पहली चीज, पहली चीज ए ओ पी वाला एंगल, ए ओ पी वाला एंगल बराबर है, एक सेकेंड, हम्म, एंगल ए ओ पी बराबर है एंगल सी ओ क्यू के। क्यों? Because these two angles are vertically opposite angles, vertically opposite angles, ठीक। और दूसरी चीज, सेकेंड चीज, अ, दूसरा एंगल हमारा ये जो ए वाला है ये इस वाले के बराबर है, तो यहाँ पे हो जाएगा angle P A O is equal to angle, ये हो जाएगा क्यू सी ओ, ठीक। ये दो एंगल्स क्यों बराबर हैं? Because these two were alternate angles, parallel lines की वजह से एक यहाँ पे ट्रांसवर्सल से जो कट होके एंगल्स बन रहे थे वो हैं ऑल्टरनेट एंगल्स। तो एंगल ए यानी कि ये वाला एंगल बराबर होगा इस वाले एंगल के, ठीक। तो यहाँ पे दो एंगल्स हमने सिमिलर प्रूव कर दिए। अभी तक देखो जितने भी क्वेश्चंस हम लोगों ने किए हैं ज़्यादातर एंगल एंगल प्रॉपर्टी से ही हुए हैं, वही सबसे खास प्रॉपर्टी है, वही ज़्यादातर जगह लगती भी है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा by angle property, angle angle property, by angle angle property ये हो जाएगा triangle A P O is similar to triangle C Q O. अब हमें इन्हीं दोनों ट्रायंगल्स के एरियाज के बीच का रेशियो बताना है, तो सीधी सी चीज़ है, अगर ये दो ट्रायंगल्स सिमिलर हैं तो इनके जो एरिया होंगे वो उनके भी रेशियो के, उनके भी, अ, एरिया का रेशियो होगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं सीधे सीधे that area of triangle A P O upon area of triangle C Q O, ये बराबर हो जाएगा, कोई भी एक करस्पॉन्डिंग साइड इसका उठा लो जो आपको गिवन हो, जो आपको पता हो। तो इन दोनों में कोई आपको साइड जो गिवन हो वो निकाल लो, और साइड हमें यहाँ पे ये डायरेक्टली तो निकलेगा नहीं, यहाँ पे हमको इन दोनों के बीच के कोई करस्पॉन्डिंग साइड्स चाहिए होंगे, और साइड्स के लिए यहाँ पे हमें निकालना पड़ेगा कुछ और भी।
और तो हमें कुछ यहाँ पे गिवन नहीं है। Four is to nine, but how four is to nine? यहाँ पे ए पी ओ, एक तो आपका ये वाला हो गया, इसमें तो ये टू मिल जाएगा, लेकिन इस वाले में आपको कौन सा साइड गिवन है, इसमें तो आपको निकालना पड़ेगा ना। पीओ निकालना पड़ेगा सर। हम्म, पीओ को निकालना पड़ेगा, बट पीओ भी कैसे आएगा? पीओ, पीओ के लिए हमें ये पता होना चाहिए बीसी, बट हमें बीसी नहीं पता है, बीसी नहीं गिवन है। So how PO will be calculated, question यही है, पीओ कैसे निकाला जाएगा? सर इस PB equal to QC, क्या बता रहे हो? PB is equal to QC, हाँ इक्वल है, वो पैरेललोग्राम बन रहा है तो वो इक्वल ही है, वो इक्वल है। यहाँ पे इतने से काम नहीं बनेगा, हमें कुछ और भी निकालना पड़ेगा। सो वेट अ मिनट, हमें यहाँ पे कुछ और भी करना पड़ेगा। हम्म, ये हम निकाल इसलिए नहीं सकते because यहाँ पे हमें इसके अलावा और कुछ नहीं गिवन है। अगर हमें यहाँ पे इन दोनों ट्रायंगल्स में से कोई भी दो साइड्स के का वैल्यू गिवन होता तो यहाँ पे हम निकाल लेते हैं। A P will be similar to Q C, A P will be similar to Q C. Similar होगा बेटा, बट आपको यहाँ पे आ, कोई दो साइड्स का वैल्यू तो पता होना चाहिए ना। वैल्यू जब पता होगा, अच्छा हाँ एक चीज़ आप निकाल सकते हो, सॉरी यहाँ पे एक चीज़ आप निकाल सकते हो, मैंने ध्यान अभी दिया, अभी मैंने जस्ट ध्यान दिया। यहाँ पे एक चीज़ आप निकाल सकते हो, देखो यहाँ पे ये पीबी जो है ये इक्वल होगा इस क्यूसी के, ठीक है। क्यों? Because दोनों ही आपके क्या हैं, पैरेललोग्राम के साइड्स हैं। तो यहाँ पे अगर ये पार्ट थ्री है, अगर ये चीज़ थ्री है तो ये भी क्या हो जाएगी, ये भी थ्री हो जाएगी, बस मिल गया आपको। तो यहाँ पे A P O, A P O में देख लो ये आपका टू हो गया, ए पी, ए पी ओ में से आप ले लो ए पी, और ए पी के करस्पॉन्डिंग क्या हो जाएगा क्यू सी, तो ए पी के करस्पॉन्डिंग हम यहाँ पे ले लेंगे क्यू सी हो जाएगा, और इसका स्क्वायर कर दो करस्पॉन्डिंग साइड्स। ए पी ओ वाले में से मैंने उठाया ये ए पी वाला साइड और, अ, ये वाला सी क्यू ओ वाले में से मैंने उठाया क्यू सी वाला साइड, यही दोनों करस्पॉन्डिंग है आपस में, तुम बस करस्पॉन्डिंग साइड्स ले लो और इनका वैल्यू रख दो, तो ये आ जाएगा कितना, ए पी आपका गिवन है टू और क्यू सी आपका गिवन है थ्री, और दोनों का स्क्वायर कर दो, ये सीधे सीधे आ जाएगा four is to nine. So four is to nine आपका आ जाएगा सेकेंड पार्ट का आंसर, मतलब कि area of triangle A P O is to area of triangle C Q O, ये हो जाएगा four is to nine. P B is equal to Q C, हाँ बेटा पहले P B is equal to Q C लिख देंगे, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, यहाँ पे हो जाएगा since P B is equal to Q C, तो हमें पी बी का वैल्यू पता लग जाएगा, सॉरी क्यू सी का वैल्यू पता लग जाएगा थ्री, ठीक है। तो ये चीज़ हम लिख देंगे और फिगर में मार्क कर देंगे और वहाँ से हम साइड्स के वैल्यू को उठा लेंगे। तो इस तरह हम कर लेंगे इस वाले क्वेश्चन को भी। सो, ये था बोर्ड का क्वेश्चन, आई होप ये वाला क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान वहाँ पे नहीं गया मेरा। तो यहाँ पे पीबी और क्यूसी का वैल्यू बराबर होगा बिकॉज वो दोनों सेम लेंथ के होंगे, तो वहाँ से हम क्यूसी का वैल्यू ले लेंगे और बस आपको क्यूसी का जब वैल्यू पता लग गया तो आपको दोनों ट्रायंगल्स में से एक एक साइड मिल गया। अ, इसमें से मिला एपी, ये वाला, यहाँ से एपी मिल जाएगा ये, और यहाँ से मिल जाएगा क्यूसी, और बस जैसे ही आपको ये साइड मिल जाते हैं वैसे ही आप यहाँ पे दोनों करस्पॉन्डिंग साइड्स का वैल्यू रख के उसका स्क्वायर कर दोगे तो बस आपका आंसर यहाँ से सीधे सीधे आ जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का आंसर। सो आई होप ये वाला क्वेश्चन भी समझ गए होंगे आप लोग। अ, इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, एंड अगला क्वेश्चन हमारा है ये, sir GST and mole concept. अ, देखो बेटा जीएसटी के ऊपर मेरे ऑलरेडी तीन वीडियोस हैं, but still I will try कि उसके ऊपर भी एक लाइव स्ट्रीम कर पाऊँ बिकॉज काफ़ी लोग डिमांड कर रहे हो उसके लिए। और दूसरा टॉपिक आपने क्या बताया, सेकेंड टॉपिक आपने बताया, अ, मोल कॉन्सेप्ट। मोल कॉन्सेप्ट के ऊपर आई थिंक मुझे उस पर लाइव स्ट्रीम अभी करना है, वीडियो ऑलरेडी उसके ऊपर है लेकिन लाइव स्ट्रीम शायद मुझे उसके ऊपर भी करना है, देखते हैं, मैं बता दूंगा आप लोग को किसी दिन उसके ऊपर भी लाइव स्ट्रीम हम लोग जल्दी ही करेंगे। चलो तो ये वाला क्वेश्चन हो गया। अभी हम लोग इसके बाद करते हैं अगला क्वेश्चन, और ये शायद बोर्ड का क्वेश्चन नहीं है लेकिन फिर भी अच्छा लगा था मुझे क्वेश्चन, तो मैंने इसको भी उठाया था लाइव स्ट्रीम के लिए। सो, अभी हम लोग देखते हैं इस क्वेश्चन को, ये है हमारा अगला क्वेश्चन, ठीक। सो, देखते हैं इसको, अभी इसको करते हैं।
सो यहाँ पे हमें गिवन है that A B C is a right angle triangle with angle A B C is equal to 90, obviously figure में मार्क्ड है। D is any point on A B and D E is perpendicular to A C. So D कोई एक पॉइंट है यहाँ पे फिगर में मार्क्ड है, एंड डी ई जो है, डी ई यानी कि ई वाला एंगल क्या है 90 degree, D is perpendicular to A C. So हमें क्या क्या चीज़ें प्रूव करनी है, देखो first we have to prove that triangle A D E is similar to triangle A C, A C B. तो हमें यहाँ पे क्वेश्चन में सीधे सीधे कुछ चीज़ें प्रूव करने के लिए कही गई हैं, तो यहाँ पे चलो इसको प्रूव करते हैं। So first is this angle, uh, sorry triangle A D C, A D E is similar to triangle A C B. तो यहाँ पे दोनों ट्रायंगल्स को देखो सीधे सीधे बना लो, आपको समझ में आ जाएगा। देखो दोनों ट्रायंगल्स, एक ट्रायंगल बड़ा है, कौन सा वाला, ए बी सी वाला ट्रायंगल बड़ा है और ए डी ई वाला ट्रायंगल छोटा है। तो ए बी सी बना लो यहाँ पे, ये हो जाएगा आपका ए बी सी, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी। बी वाला 90 डिग्री है। उसी तरह इसी के करस्पॉन्डिंग वे में आप बनाओ इस वाले को, ए डी ई को। ए डी ई को हम जब बनाएंगे तो मैं कुछ ऐसे बनाऊंगा ए डी को, ताकि मुझे यहाँ पे दिखाई दे कि कौन से साइड्स मेरे करस्पॉन्डिंग हैं। तो ए डी ई, सॉरी इसको ऐसे बनाते हैं, जब इसको मैं बनाऊंगा तो ये हो जाएगा, देखो आपका ई वाला साइड 90 डिग्री है तो ई को बनाओ बी के करस्पॉन्डिंग, यानी ई को यहाँ पे बनाओ। उसके बाद, उसके बाद एक आपका साइड कॉमन है तो कॉमन वाले को कॉमन की तरफ रखो, ए कॉमन हो गया और दूसरा डी यहाँ हो जाएगा। तो जब इस तरह बना लेते हो ना फिगर्स को तो आपको आइडिया लग जाता है कि कौन से साइड के करस्पॉन्डिंग कौन सा वाला साइड होगा। देखो बी के करस्पॉन्डिंग ई वाला एंगल होगा तो बी के करस्पॉन्डिंग यहाँ पे ई पे मैंने बना लिया। ए आपका कॉमन है तो ए मैंने दोनों में ऊपर ऊपर बनाया है, और सी के करस्पॉन्डिंग जो बचा हुआ है वो डी हो जाएगा। ठीक, तो ये बन जाएंगे। तो यहाँ से हम एंगल्स देखते हैं कौन कौन से हमें सेम मिल रहे हैं। एक तो एंगल बी के बराबर एंगल ई है, ये आपका हो जाएगा, और दूसरा जो एंगल ए है वो दोनों में कॉमन है। तो सिंपल आप यहाँ पे कह सकते हो in triangle A B C and triangle A D E, यहाँ पे पहली चीज मैं कहूँगा that angle A B C is equal to angle A E D is equal to 90 degree, और ये हमें क्या है गिवन है, पहली चीज। और दूसरी चीज that angle A is equal to angle A, और ये क्या है दोनों में कॉमन। तो दो एंगल दो ट्रायंगल्स में बराबर हैं, so by A property of similarity, so by A property हम कह सकते हैं that triangle A B C is similar to triangle A D E is similar to triangle A D E.
is similar to triangle A D ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर प्रूव हो जाएंगे और जैसे ही सिमिलर प्रूव हुए बस आपका पहला काम यहाँ पे हो गया। सो, पहले पार्ट में हमसे यही कहा गया था, ठीक। अभी आते हैं सेकेंड पार्ट पे। सो सेकेंड पार्ट में हमसे हमें क्या निकालना है, हमसे कहा गया है if A C is thirteen, अगर ए सी का वैल्यू थर्टीन है तो ए सी हमें मतलब कि ये वैल्यू दिया है यहाँ से लेके नीचे तक की लेंथ। सो अगर ए सी का वैल्यू तेरह सेंटीमीटर है और B C is equal to five centimetre, B C आपको फाइव सेंटीमीटर, फाइव सेंटीमीटर दे रखा है, तो अगर बी सी का वैल्यू फाइव सेंटीमीटर है and A E is equal to four centimetre, A E is equal to four centimetre यानी कि ये वैल्यू जो है ये चार सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक। Find D E and A D, तो हमें क्या निकालना है, हमें फाइंड करना है डी ई का वैल्यू और ए डी का वैल्यू, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें मार्क्ड हैं। यहाँ पे मैं मार्क कर लेता हूँ इस वाले फिगर में। हमें गिवन है बी सी का वैल्यू पाँच, ये मैंने पाँच लिख दिया। हमें गिवन है ए सी का वैल्यू तेरह, तो मैंने यहाँ पे तेरह लिख दिया। हमें गिवन है ए ई का वैल्यू, ए ई का वैल्यू यहाँ पे लिख दिया मैंने चार, और हमें क्या गिवन है, और यहाँ पे हमें और कुछ नहीं गिवन है, ठीक। सो हमें फाइंड करना है क्या, हमें फाइंड करना है डी ई, यानी कि ये वाला साइड, एक तो ये वाला साइड निकालना है ई डी, ठीक, डी ई डी एक ही बात है, और हमें दूसरा निकालना है ए डी, और दूसरा हमें निकालना है ये वाला पार्ट, ठीक। तो हमने इन दोनों ट्रायंगल्स को जब सिमिलर प्रूफ कर दिया है तो यहाँ से हम कह सकते हैं, देखो फर्स्ट पार्ट में हमने सिमिलर प्रूफ कर दिया था, तो जब सिमिलर हो गए दो ट्रायंगल्स तो हम कहेंगे कि इन दोनों ट्रायंगल्स के करस्पॉन्डिंग साइड्स बराबर होंगे। तो करस्पॉन्डिंग साइड आप एक ये वाला उठा लो और एक ये वाला उठा लो, और दूसरा एक ये वाला उठा लो और एक ये वाला उठा लो, इस तरह आप कर सकते हो। लेकिन इसमें, हम्म, इसमें आपको पहले कुछ निकालना पड़ेगा। देखो यहाँ पे कोई भी आपको सिमिलर करस्पॉन्डिंग साइड्स के बीच का रेशियो नहीं पता है, तो आप क्या करो, यहाँ पे लगा दो पाइथागोरस इस वाले में, in triangle ABC. So in triangle ABC आप लगाओ पाइथागोरस, तो क्या हो जाएगा, आप कहोगे thirteen square is equal to five square plus A B square, ठीक। ये हो जाएगा Pythagoras, hypotenuse square is equal to five square plus A B square, और बस इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा A B square is equal to, ये हो जाएगा थर्टीन स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका one sixty nine, one sixty nine ही होता है, थर्टीन ये हो जाएगा थ्री थ्री नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, और उसके बाद थ्री वन ज़ा थ्री वन, ये हो जाएगा आपका वन सिक्सटी नाइन, ठीक। तो बस ये हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन माइनस फाइव का स्क्वायर कर दो पच्चीस, पच्चीस माइनस कर दो इसमें से, ये हो जाएगा फोर, और ये हो जाएगा फोर वन, वन फोर्टी फोर, तो ये आ जाएगा ए बी स्क्वायर का वैल्यू। तो यानी कि ए बी का वैल्यू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सीधे सीधे twelve. So A B is equal to twelve centimetre, ठीक, ये आ गया। तो यानी कि इस वाले साइड का वैल्यू मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ A B is equal to twelve centimetre.
अब मुझे यहाँ पे एक करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो मिल जाएगा। ए बी है 12 सेंटीमीटर, ए ई है 4 सेंटीमीटर, तो बाकी के दो भी निकल आएंगे। कैसे निकलेंगे देखो, जब मैंने इन दो ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूफ कर दिया है तो सिमिलर प्रूफ करने का मतलब ये होता है कि अब मैं इन दोनों के करस्पॉन्डिंग साइड्स के बीच रेशियो शो कर सकता हूँ। तो यहाँ से हो जाएगा, अगर हम करस्पॉन्डिंग साइड्स उठाएं तो एक हम ले सकते हैं ए ई और इधर ले सकते हैं ए बी, तो ये हो जाएगा A E upon A B is equal to, दूसरा साइड में ले सकता हूँ A D upon A C, तो दूसरा साइड हो जाएगा A D upon A C is equal to, तीसरा साइड हो जाएगा E D upon B C और तीसरा हो जाएगा E D upon B C. तो बस करस्पॉन्डिंग साइड्स आप उठा लो, देखो इसके करस्पॉन्डिंग ये हो गया, तो A B upon sorry A E upon A B, किसी भी ट्रायंगल को पहले ले सकते हो आप, छोटे वाले को या बड़े वाले को, तो मैंने छोटा वाला पहले न्यूमरेटर के लिए लिया है, तो ये हो गया A E upon A B is equal to A D upon A C is equal to E D upon B C. बस इसके वैल्यूज़ को रख के आपको बस सॉल्व कर देना है, बाकी आपके सारे वैल्यूज़ आ जाएंगे। आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है डी ई और ए डी, ठीक। तो जिसके वैल्यू आपको नहीं पता वो बस निकाल लेंगे हम यहाँ से। तो यहाँ पे वैल्यूज़ को पुट करो, ये हो जाएगा ए ई का वैल्यू हमें कितना पता है, ए ई का वैल्यू हमें गिवन है फोर, सो ए ई हो जाएगा फोर। ए बी का वैल्यू हमें कितना गिवन है, ये गिवन है बारह, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व। ए डी का वैल्यू हमें कितना गिवन है ये हमें नहीं पता, तो ए डी का वैल्यू ऐसे ही रखा रहने दो। ए सी का वैल्यू, ए सी हमें पता है ये है thirteen centimetre is equal to E D का वैल्यू हमें नहीं पता तो ई डी को ऐसे ही रहने दो, और यहाँ पे बी सी का वैल्यू हमें गिवन है पाँच, इसको मैंने यहाँ पे रख दिया पाँच। अब बस बारी बारी से आप एक एक करके इक्वेशन को लेके सॉल्व कर दो, यहाँ पे ए डी और ई डी का वैल्यू आ जाएगा। तो पहले हम इतने को लेके सॉल्व करते हैं, तो ये आ जाएगा four upon twelve is equal to A D upon thirteen. तो पहले इतने को लेके सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा, यहाँ से मिलेगा हमें A D is equal to four into thirteen upon twelve. So ये कट जाएगा, फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ये आ जाएगा थर्टीन अपॉन थ्री, ठीक, ये आ जाएगा ए डी का वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे एक मिनट, हम्म, और यहाँ पे हम्म, ये आ गया ए डी का वैल्यू, और दूसरा आ जाएगा यहाँ पे ई डी। ई डी का निकाल लेते हैं वैल्यू, ई डी कितना हो जाएगा, ई डी के लिए आप इतना वैल्यू, इतना पार्ट सॉल्व कर लो, ई डी के लिए हो जाएगा four upon twelve is equal to, ये हो जाएगा ई डी अपॉन फाइव। बस इसको सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा E D is equal to four into five divide by twelve, तो ये हो जाएगा फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा फाइव बाई थ्री, यानी कि थ्री वन ज़ा थ्री, बचा टू, पॉइंट लग जाएगा, जीरो लग जाएगा, हो जाएगा सिक्स थ्री ज़ा एटीन, टू लगा फिर से पॉइंट सिक्स सिक्स, तो वन पॉइंट सिक्स सेवन आ जाएगा। तो इसको हम ले लेंगे is equal to one point six seven. उसी तरह ए डी के लिए भी इसको निकाल लो, ए डी के लिए हो जाएगा, इसको, अ, डिवाइड कर लो, ये हो जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड ये बचेगा आपका वन, तो ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर उसके बाद वन लगेगा तो ये पॉइंट थ्री थ्री, तो फोर पॉइंट थ्री थ्री सेंटीमीटर हो जाएगा ये। तो ए डी का वैल्यू आ जाएगा फोर पॉइंट थ्री थ्री और यहाँ पे, अ, ई डी का वैल्यू आ जाएगा one point six seven. So I hope ये वाला क्वेश्चन भी आप लोग समझ गए होंगे, ये वाला क्वेश्चन था। एंड अभी इसका थर्ड पार्ट देखते हैं जो कि है last part, find area of triangle A D is to area of quadrilateral B C E D. अब हमें निकालना है area of triangle A D is to area of quadrilateral B C E D. चलो देखते हैं कैसे होगा। Area of triangle A D third part में हमें निकालना है। थर्ड पार्ट में यहीं पे कर देता हूँ ताकि आप लोग को समझ में आ जाए। हम्म, थर्ड पार्ट में इसी जगह करता हूँ। So now we have to find this. Line एक खींच लेते हैं यहाँ पे। हम्म, अभी यहाँ पे थर्ड पार्ट करते हैं। सो थर्ड पार्ट में हमें फाइंड करना है, find the area of triangle A D. So triangle A D का area, area of triangle A D E upon area of quadrilateral B C E D. अब हमें ये निकालना है। तो देखो इन दोनों के बीच का रेशियो निकालने के लिए sir I think it A D not E D, कहाँ पे, किस जगह पे बेटा, कौन सी जगह पे आप बता रहे हो? श्रेयांश, मुझे लग रहा है आपने कुछ गलत देख लिया है, वैसे है सही, देख लो आप एक बार चेक कर लो, वो ईडी ही है, वहाँ पे ईडी है, ठीक है, ईडी ही है वहाँ पे, ठीक। चलो अभी यहाँ पे आगे आते हैं, find the area of triangle. इस वाले क्वेश्चन को हम लोग कर रहे थे लास्ट पार्ट को, थर्ड पार्ट को। सो यहाँ पे हमें निकालना है area of triangle A D E upon area of quadrilateral B C E D. तो क्या करना है यहाँ पे, यहाँ पे बस हमें, अ, इसको क्वाड्रिलेटरल के एरिया को ब्रेक डाउन कर देना है, बस आपका काम हो जाएगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ऊपर तो वही रहने दो, area of triangle A D, लेकिन नीचे क्या करो, क्वाड्रिलेटरल का एरिया देखो कौन सा है, क्वाड्रिलेटरल का एरिया ये वाला है, quadrilateral B C E D, B C E D आपका ये वाला क्वाड्रिलेटरल है। तो ये क्वाड्रिलेटरल का एरिया कैसे आएगा, आप क्या करोगे, आप पूरे ट्रायंगल का एरिया लोगे ए बी सी वाले का और उसमें से माइनस कर दोगे ये जो छोटे वाले ट्रायंगल का एरिया है ये, ठीक। तो ये हो जाएगा Area of quadrilateral, area of quadrilateral ये बराबर हो जाएगा, देखो इसके आप क्या करो, एरिया ऑफ ट्रायंगल ए ये निकाल लो ए बी सी और उसमें से माइनस कर दोगे area of triangle A D E, बस इतना आपको करना है यहाँ पे, ठीक है। सो ये काम करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा, और सॉल्व कैसे करना है वो देखो, यहाँ पे हम ये कर सकते हैं, हम्म, ठीक है, यहाँ पे चलो तो यहाँ पे हमें सीधे सीधे वैल्यूज़ को रखना पड़ेगा, ठीक है, डायरेक्टली यहाँ पे नहीं निकल पाएगा, देख लो भाई मैं देख रहा था एक बार। तो यहाँ पे देख लो एरिया ऑफ ट्रायंगल एडीई कैसे निकालोगे, एरिया ऑफ ट्रायंगल सीधे सीधे फॉर्मूला होता है हाफ बेस इंटू हाइट, तो बस एरिया ऑफ ट्रायंगल एडीई के लिए देख लो, एडीई में आपको सब कुछ तो पता है, आपको एडी वाला साइड भी पता लग गया, ठीक। तो ये वाला, ये आपका बेस आपका कितना हो जाएगा, डीई हमने निकाल लिया है या ईडी हमने निकाल लिया है, कितना ईडी हमने निकाला है अभी ये five by three, E D का वैल्यू हमने क्या निकाला है five by three, so E D हमारा फाइव बाई थ्री है, तो यहाँ से बस निकाल लो, area of a triangle A D हो जाएगा half base into height, base हमारा कितना है ये हो जाएगा फाइव बाई थ्री और इंटू हाइट, हाइट हमें कितनी दे रखी है फोर, ठीक, और पूरे के अपॉन में area of triangle A B C, A B C के लिए क्या हो जाएगा, ए बी सी के लिए हो जाएगा हाफ बेस इंटू हाइट, यानी कि हाफ बेस हमारा कितना है ये है फाइव और हाइट हमारी कितनी है अगर इसकी बात करें तो बेस इंटू हाइट, तो ये हमारा कितना है ए बी, ए बी का वैल्यू है बारह, तो ये हो गया ए बी सी का एरिया, इसमें से माइनस करना है area of triangle A D E, A D E, A D E ऊपर निकाल ही चुके हो आप, तो इसी को रख दो, तो ये हो जाएगा one by two into five by three into four. तो बस इसी को सॉल्व कर लो, आ जाएगा आपका आंसर। तो इसी को सॉल्व करते हैं अभी जल्दी से, तो ये आ जाएगा हम्म, सो ये आ जाएगा, देखो यहाँ पे कैंसिल कर दो, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो ये हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन बाई थ्री, ऊपर तो आ गया टेन बाई थ्री, नीचे आएगा, नीचे यहाँ पे आएगा ये one by two into five, तो ये कर लोगे, यहाँ पे हो जाएगा टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और ये आ जाएगा सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सो थर्टी माइनस यहाँ पे हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, फाइव टू ज़ा टेन बाई थ्री, तो ये आ जाएगा ten by three. L C M ले लो यहाँ पे, तो ये आ जाएगा टेन बाई थ्री और पूरे के अपॉन में आ जाएगा ये थ्री थ्री ज़ा nine, ninety minus ten by three, three से थ्री कट जाएगा, ऊपर आ जाएगा आपका टेन, नीचे आ जाएगा नाइन्टी माइनस टेन यानी कि ये आ जाएगा एट्टी। सो ये ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा तो ये आ जाएगा वन बाई एट। सो यानी कि, अ, इन दोनों ट्रायंगल्स के और एक क्वाड्रिलेटरल के बीच के जो एरिया का रेशियो आएगा ये सीधे सीधे सॉल्व होके कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन इस टू एट या वन अपॉन एट। सो ये आ जाएगा हमारा फाइनल आंसर। जब आप इसको सॉल्व करोगे, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा, ठीक। मानव सर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, I think we must try and get the membership. बेटा वो आपके ऊपर है, आप अगर चाहो तो मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो, उससे चैनल को थोड़ा सपोर्ट होता है, ठीक है। अगर आप इस चीज़ को और आगे तक लेकर जाना चाहते हो, चाहते हो ये चीज़ और आगे तक कंटिन्यू हो और आगे और अच्छे अच्छे फीचर्स हैं, तो कोशिश करो थोड़ा सा सपोर्ट करो, ठीक है। सपोर्ट हर तरीके से होता है, सपोर्ट आप कई तरीक़ों से कर सकते हो, आप मेंबरशिप ले सकते हो, आप इस चैनल को प्रमोट करने में हेल्प कर सकते हो, ठीक है, कई तरीक़ों से आप हेल्प कर सकते हो। तो जितना आप हेल्प करोगे इन रिटर्न आपको भी उतना ही मिलेगा, ठीक है, इस चैनल से। चलो तो I hope ये वाला क्वेश्चन भी आप लोग समझ गए होंगे। देखो थोड़ा सा टफ था बट इसमें चीज़ें काफ़ी सारी थी, बस यही चीज़ इसमें टफ थी। बाकी सिमिलैरिटी देखो प्रूफ कैसे करनी है, सिमिलैरिटी बहुत ही आसान टॉपिक है, मैंने स्टार्टिंग में भी बताया था that similarity बहुत ही ईजी टॉपिक है। सिमिलैरिटी कुछ नहीं है, बस अगर आपको सिमिलर प्रूफ करना आता है ना ट्रायंगल्स को तो आप उसको बहुत ही आसानी के साथ कर सकते हो, कैसा भी क्वेश्चन हो, बस उसमें अगर आपने, अ, जो चीज़ आपको निकालनी है वो चीज़ आप समझ गए क्या निकालना है, उसके हिसाब से आप वहाँ पे सिमिलैरिटी प्रूफ कर दो। अ, अगर एरिया का पूछा गया है तब भी आप सिमिलैरिटी प्रूफ करके साइड्स के बीच करस्पॉन्डिंग रेशियो निकाल लोगे और वहाँ से सिमिलर प्रूफ करके उसमें करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो का स्क्वायर कर दोगे तो एरिया का रेशियो आ जाएगा। तो बस इतना ही है सिमिलैरिटी में, सिमिलैरिटी चैप्टर में बस यही ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें पूछी जा सकती हैं आपके पेपर में। I hope समझ में आ गया होगा आप लोग को ये पूरा चैप्टर। इतनी ही चीज़ें इसमें हैं, इस पर बेस इतने ही क्वेश्चन मैंने लिए थे। अ, और क्वेश्चन अगर आप लोग को चा-, अ, मतलब चाहिए हो, अगर अभी भी ना समझ में आए हो तो आप लोग मुझे कमेंट्स में लिख के बता सकते हो, इसके ऊपर मैं और भी क्वेश्चंस करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी I hope ये वाला पार्ट जितना मैंने एक्सप्लेन किया है, सिलेबस जितना भी आपका था मैंने सारा कुछ एक्सप्लेन किया है यहाँ पे। और बाकी I hope समझ में आ गया होगा आप लोग को यहाँ पे पूरा। सर फाइव बाई थ्री कैसे आ गया, एक मिनट वापस उसी क्वेश्चन पे आते हैं। फाइव बाई थ्री कैसे आ गया बताते हैं आपको।
फाइव बाई थ्री बेटा यहाँ से आया था, इस जगह से, यहाँ पे हमने सॉल्व किया था ना E D is equal to ये, इसलिए फाइव बाई थ्री आया। अभी हमने जब ई डी का वैल्यू निकाला था ये वन पॉइंट सिक्स सेवन, तो यहाँ पे मैंने फाइव बाई थ्री ये कैंसिल करके लिया था, तो इसलिए मैंने ई डी को फाइव बाई थ्री रखा है। आप चाहो तो वन पॉइंट सिक्स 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 भी रख सकते हो, बट वहाँ पे उसको राउंड ऑफ करना पड़ेगा आपको बेकार में, तो उससे बेटर है कि यहाँ पे फाइव बाई थ्री वैल्यू मैंने रख दिया ई डी का, ठीक है। तो ये ई डी की जगह फाइव बाई थ्री हो गया। और ये फाइव बाई थ्री क्यों आया है, यहाँ पे मैंने ये रखा है, एरिया जो होता है ट्रायंगल का, एरिया ऑफ ट्रायंगल बराबर होता है हाफ बेस इंटू हाइट। तो आप फिगर में देख लो, फिगर में देख लो, तो यहाँ पे बेस आपका यही हो जाएगा ई डी, ई डी बेस हो गया, और ये जो हाइट है ये आपकी चार दे रखी है, ठीक। तो ये मैंने फिगर से देख के निकाला है। फिगर में देख लो ये बेस है, फिगर में this is your base and this is your height, तो ये बेस और ये हाइट है, तो यहाँ पे बेस का वैल्यू ई डी का वैल्यू वहाँ पे रखना था, तो हाफ बेस यानी कि five by three into four height, तो ये हो जाएगा यहाँ पे ये चीज़। Four marks took one zero nine minutes. बेटा कोई टॉपिक जब आपको समझना होता है ना तो उसमें टाइम तो लगता ही है ऑब्वियसली, आप कोई भी चीज़ मिनटों में नहीं सीख सकते हो, चीज़ों को समझने में टाइम लगता है। गाइस आई होप आप लोग ये चीज़ समझ गए होंगे। अभी अभी और कोई अगर डाउट है तो आप पूछ सकते हो। <laughs> Rishabh sir you are a legend. चलो बेटा थैंक यू अगर आपको ऐसा लगता है तो। Vivek good morning sir, good morning. अभी तो मॉर्निंग नहीं हुआ, अभी तो ग्यारह बजे है, गुड नाइट होने वाला है अभी। सर जावा आउटपुट प्लीज़। बेटा करते हैं, आज के वीडियो में तो नहीं हो पाएगा, आज का वीडियो तो हमने सिमिलैरिटी को लेके रखा था। सो गाइस इतना कुछ हमने पढ़ लिया है आज के वीडियो में, आई होप सब कुछ समझ में आ गया होगा। शुरुआत यहाँ से की थी हम लोगों ने, सिमिलैरिटी का मतलब एक जैसा या एक समान, और करते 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 फिर जितना भी सारा कोर्स था आज के वीडियो में हम लोगों ने कवर कर लिया है। सर रिफ्लेक्शन रिड्यूस सिलेबस में लाइव स्ट्रीम करा दो। ठीक है आयुषी, ठीक आपने बोला, कोशिश करते हैं जल्दी ही करेंगे। सर आप अपने घर पर ट्यूशन लेते हो क्या? नहीं मानव, नहीं, पहले लेता था बट अब बंद कर दिया। सर एक बार पूरा शॉर्ट में समझा सकते हो क्या? ठीक है, रिवाइज करा देता हूँ आज हमने क्या क्या पढ़ा है। तो देखो सबसे पहले स्टार्टिंग में हमने बात की थी कि सिमिलैरिटी का मतलब क्या होता है। सिमिलैरिटी का हिंदी में और इंग्लिश में मैंने मीनिंग समझाया था। दैट सिमिलैरिटी का मतलब होता है चीज़ों का एक जैसा होना। अगर दो चीज़ें एक जैसी हैं, देखने में एक जैसी लग रही हैं, तो हम कहेंगे कि उनको, वो दोनों चीज़ें सिमिलर हैं। ठीक, तो हमारे कोर्स में सारी चीज़ों के बारे में, दुनियादारी के बारे में बात नहीं करनी है। हमारे कोर्स जो है, हमारा जो कोर्स है वो लिमिटेड है सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल्स तक। हमें सिर्फ ट्रायंगल्स की सिमिलैरिटी देखनी है कि दो ट्रायंगल्स सिमिलर कैसे होते हैं, क्या कब होते हैं, कैसे उनको सिमिलर प्रूफ करना है, हमें सिर्फ इसके बारे में देखना है कि ट्रायंगल्स के ऊपर ही सिमिलैरिटी के क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, तो यही हमारा कोर्स है।
फिर दो ट्रायंगल सिमिलर कब होते हैं? जब उनके बीच ये तीनों प्रॉपर्टी में से कोई एक प्रॉपर्टी लग रही होती है, A property, S S property या फिर triple S property. Angle angle कोई दो सेम होंगे तो आपके दो ट्रायंगल सिमिलर होंगे, साइड एंगल साइड सिमिलर होंगे तो आपके दो ट्रायंगल सिमिलर होंगे, या फिर दो तीनों साइड्स आपके सेम हो जाएंगे दोनों ट्रायंगल्स में तब आपके ट्रायंगल सिमिलर होंगे, ठीक। और फिर उसके अलावा अगर जब सिमिलर प्रूव हो जाते हैं ट्रायंगल्स तब हम कहते हैं कि उन दोनों ट्रायंगल्स के सारे करस्पॉन्डिंग साइड्स एक प्रपोर्शनल मतलब प्रपोर्शन में होंगे, या फिर उनका जो रेशियो होगा वो सेम होगा, जो करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे उनके बीच का रेशियो सेम होगा सिमिलर ट्रायंगल्स में। अब सिमिलैरिटी में क्या-क्या चीज़ें हमें पढ़नी थी वो मैंने यहाँ पे बताई थी। आपका ये सिलेबस है। पहली बात तो कंपैरिजन विद कॉन्ग्रुएंसी, कॉन्ग्रुएंसी के साथ क्या होता है उसका रिश्ता। उसके बाद फिर एस एस एस, ये सारी प्रॉपर्टीज़ मैं बताई थी, S S S, S A S और ए। उसके बाद बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, और एरिया ऑफ सिमिलर ट्रायंगल्स, ये मैंने कोर्स आपको बताया था। फिर उसके बाद कॉन्ग्रुएंसी सिमिलैरिटी में मैंने यहाँ पे डिफरेंस बताया था। कॉन्ग्रुएंसी तब होती है जब आपका शेप एंड साइज दोनों सेम हो, और सिमिलैरिटी सिर्फ तब होगी अगर शेप देखने में एक जैसा है, साइज मैटर नहीं करता। छोटे बड़े ऑब्जेक्ट भी सिमिलर हो सकते हैं लेकिन कॉन्ग्रुएंसी में सेम साइज भी होता है। फिर उसके बाद बीपीटी की बात की थी, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम की, ये क्या होती है ये मैंने बताई थी। अगर इस तरह का कोई केस है तो यहाँ पे सारे साइड्स आपस में प्रोपोर्शनल होते हैं, छोटे वाले ट्रायंगल के और बड़े वाले ट्रायंगल के। फिर एरिया की मैंने बात की थी कि एरिया ऑफ दो ट्रायंगल्स क्या होंगे, करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो के स्क्वायर हो जाएगा बस, तो यहाँ पे एरिया का रेशियो आ जाएगा दोनों ट्रायंगल्स का, ये बताया था। फिर हमने ढेर सारे क्वेश्चंस किए थे, खैर ढेर सारे तो नहीं किए थे, आज के क्वेश्चंस कम थे बिकॉज मैंने सोचा था कि लाइव स्ट्रीम जल्दी ख़त्म करूँगा, तो इतने क्वेश्चंस हम लोगों ने करे थे एंड यही सारा कुछ आज का हम लोगों ने किया था। सो, एक मिनट मैं स्क्रीन चेंज कर देता हूँ ताकि आप लोग का मैं चैट पढ़ सकूँ। एक मिनट। सो अभी आप लोग चैट में अगर कुछ कहना है तो आप लोग कह सकते हो। बाकी ये नोट्स जो है ये मैं प्रोवाइड कर दूंगा, बस इस स्ट्रीम के बाद आप 10 मिनट वेट कर लेना, आपको ये नोट्स पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएंगे। Sir do one stream on mensuration according to the reduce syllabus. ठीक है बेटा, मेंसुरेशन पे भी कोशिश करते हैं। वैसे मैंने शायद जल्दी में किया था मेंसुरेशन पे, बट देखना पड़ेगा मेरे को। आप चेक कर लेना लाइव स्ट्रीम्स में जाके, शायद अर्लियर लाइव स्ट्रीम्स में है मेंसुरेशन के ऊपर शायद। सर एग्ज़ाम कैंसिल करा दो प्लीज़। मानव बेटा वो मेरे हाथ में नहीं है। वैभव सैनी सर वो एडी वाला क्वेश्चन पाइथागोरस थ्योरम से हो सकता है बट सिमिलैरिटी से नहीं हो रहा। एडी वाला क्वेश्चन देखो कर सकते हो, एक क्वेश्चन को करने के कई तरीके हो सकते हैं, ठीक है, एक क्वेश्चन को करने के कई तरीके हो सकते हैं। Sir you are so kind, चलो आपको ऐसा लगा तो thank you. Sir chemistry chapter 1 भी किसी दिन करवा दीजिए, पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़। ठीक है, जितना हो पाएगा मेरी तरफ से मैं कोशिश ज़रूर करूँगा कि करवा दूँ आप लोग को। सर दिन में <laughs> आपका मैसेज चला गया पढ़ने से पहले ही, मैंने नहीं किया, बॉट लगा हुआ है। Sir thank you again for your help and effort. Sarthak Gangwar, कोई बात नहीं, it's okay, you welcome. Sir मेरा नाम बोल दीजिए, क्या नाम है आपका, कहाँ गया? एवरीथिंग क्लासी, नाम ले लिया हमने आपका। अच्छा आपका नाम आपने दिया हुआ है निकुंज। निकुंज बेटा shout out to you. Sir first question not done, sir first question not done. हाँ बेटा फर्स्ट क्वेश्चन नहीं कर पाए थे बिकॉज उसमें कुछ शायद क्वेश्चन में ही शायद गड़बड़ी थी, या फिर हो सकता है कुछ ना देख पाई हूँ मैं वहाँ पे। एक बार फिर से देख लेता हूँ, अगर हो जाता है तो मैं उसको सॉल्व करा देता हूँ। एक मिनट रुक जाओ गाइस, एक मिनट, उस वाले क्वेश्चन को भी हम लोग ट्राई कर लेते हैं लास्ट में, जल्दी से उसको भी सॉल्व कर लेते हैं, शायद हो जाएगा वो वाला भी। क्वेश्चन नंबर वन जो था, हम्म, क्वेश्चन नंबर वन भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। एक मिनट रुक जाओ, हो जाएगा। शायद हम ही लोग गलती कर रहे थे, हम ही लोग क्या, मैं गलती कर रहा था। एक मिनट, क्वेश्चन नंबर वन मैं सॉल्व करा देता हूँ, एक मिनट ना। हम्म, बीच में स्पेस तो नहीं है, लास्ट ही में सॉल्व करना पड़ेगा। सो, एक मिनट, क्वेश्चन नंबर वन हम लोग देख लेते हैं फिर से एक बार।
हम्म, ये रहा क्वेश्चन नंबर वन, ठीक। अब देखो इसमें कैसे सॉल्व होगा, इसमें एक चीज़ स्ट्राइक नहीं करी थी, थोड़ा सा मैंने गड़बड़ कर दिया था। इसमें जो हम ट्रायंगल्स लेंगे ना, ट्रायंगल्स ये वाले हमें लेने होंगे। सो ये था हमारा question number one, first question. So यहाँ पे हम ये कहेंगे, देखो in triangle A B D and दूसरा ट्रायंगल आप ये वाला ले लो, एक ये वाला ट्रायंगल और एक ये वाला ट्रायंगल, तो दूसरा ट्रायंगल है ट्रायंगल ए डी सी, ठीक। तो देखो यहाँ पे अगर हम इन दो ट्रायंगल्स की बात करें तो देखो एक तो ये वाला एंगल डी वाला और दूसरा ये वाला ट्रायंगल आपका एंगल जो है ये सेम है, ठीक है, ये दोनों हो गए। उसके अलावा, उसके अलावा एक आपका ये कॉमन साइड आ गया है यहाँ पे, एक आपका ये कॉमन साइड आ जाएगा तो ये हो जाएगा, और एक और एंगल हमें चाहिए होगा ये वाला। सो, एक मिनट, यहाँ पे हमको बी डी का वैल्यू दिया है टू, सी डी का वैल्यू दिया है एट। सो इस क्वेश्चन में मुझे पता नहीं क्यों एक कमी लग रही है। इस क्वेश्चन में एक और चीज़ गिवन होनी चाहिए। इस क्वेश्चन में अगर एक और चीज़ गिवन होती तो ये क्वेश्चन बहुत आसानी से हो जाता। यहाँ पे एंगल्स दो तो हमें मिल रहे हैं, मतलब एक एंगल तो मिल रहा है ये वाला, एक और एंगल अगर हमें यहाँ पे सिमिलर मिल जाता तो यहाँ पे काम बन जाता। छोड़ो गाइस इस क्वेश्चन को, फालतू में टाइम लगेगा। इस क्वेश्चन को मैं अगली बार कभी बता दूंगा या नोट्स में प्रोवाइड कर दूंगा अगर इसका सोल्यूशन हो पाया तो, ठीक है। सर आप जीपी पे लाइव स्ट्रीम क्या, अच्छा जीपी, बेटा जीपी तो इस बार कोर्स से हट गया है, जीपी तो इस बार कोर्स से ही हट गया है, कोई दिक्कत नहीं है, जीपी इस बार आपको पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। Sir there have been news on our board being online, अभी तो कुछ पता नहीं है, अभी कुछ उसका पक्का नहीं है, देखो ऑनलाइन होता है कैसे होता है। सर दिन में 1.5 लाख केसेस आ रहे हैं, प्लीज़ आप सेफ रहें, आपकी ज़रूरत है हमें। बेटा आई एम ट्राइंग, मैं बाहर इसीलिए नहीं निकल रहा हूँ ज़्यादा, जब कोई बहुत काम होता है तभी निकलता हूँ। इस समय खासकर आप लोग भी ध्यान रखो, ठीक है, अपनी सेफ्टी का, बिकॉज इस समय बहुत टफ टाइम चल रहा है। अगेन बहुत ही तेज़ी से नंबर्स बढ़ रहे हैं केसेस के, तो कोशिश करो सेफ रहो, ठीक है। बाहर का कम से कम खाओ, घर में रहो, सेफ, सेफ रहो और घर का ही खाना खाओ, बाहर का खाना मत खाओ। और कोशिश करो कि जब बहुत ज़रूरी हो तभी घर से बाहर निकलो, वरना घर से मत निकलो बेकार में, ठीक है। सर प्लीज़ रिफ्लेक्शन, ठीक है, कोशिश करते हैं बेटा, रिफ्लेक्शन पे जल्दी ही लाइव स्ट्रीम करेंगे। सर आपको क्या लगा है कि बोर्ड्स ऑनलाइन या ऑफलाइन होंगे? बेटा अभी कुछ नहीं कह सकते, देखो क्या होता है सिचुएशन के हिसाब से वो तो डिसाइड किया जाएगा, और वो हमारे हाथ में नहीं है। क्या angle B A D is equal to D A C, B A D is equal to D A C, but कैसे, कैसे बी ए डी बराबर हो जाएगा डी ए सी के? हाउ, सवाल वही है, B A D D A C के बेस कैसे बराबर हो जाएगा? अच्छा हाँ, ऐसे ऐसे, एक मिनट, सही बोल रहे हो, सही बोल रहे हो, रुको करवा देते हैं, हो जाएगा। एक चीज़, हाँ एक चीज़ हम कर सकते हैं यहाँ पे, एक चीज़ हम कर सकते हैं, देखो एक चीज़ हम ये कर सकते हैं यहाँ पे कि अगर सोच के देखना, अगर हम इस एंगल को x माने तो ये वाला एंगल क्योंकि ये पूरा 90 है तो ये क्या हो जाएगा 90 माइनस एक्स, और ऑब्वियसली पूरा जो है ये अगर 90 माइनस एक्स है और ये 90 है तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा x, ठीक। सो यहाँ से, हाँ सही बोल रहे थे आप, ये हो जाएगा बी ए डी जो एंगल होगा ये अगर x मानोगे, अगर इसको अज्यूम कर लो x, तो ये 90 माइनस एक्स हो गया इसके बगल वाला एंगल, क्योंकि ये पूरा 90 है, और यहाँ पे इस ये 90 था तो ये 90 माइनस एक्स हो गया, तो ये वाला क्या होगा, ये बचा हुआ एंगल आपका हो जाएगा x। तो इस तरह आप सॉल्व करके ये निकालना पड़ेगा पहले हमें, तो ये, ये भी x आ जाएगा। तो यहाँ पे हम इस तरह बोलेंगे दैट एंगल, एक तो आपका है ए डी बी बराबर है एंगल ए डी सी के, एक तो ये हो गया 90 डिग्री है दोनों एंगल्स, और दूसरा जो है वो हो जाएगा एंगल बी ए डी बराबर हो जाएगा एंगल ए सी डी के, ठीक है, वो दोनों सेम हो जाएंगे, ये हमने कैलकुलेट करके ऊपर सॉल्व कर लिया। अब यहाँ पे हो जाएगा by A property, by A property ये हो जाएगा By A property triangle A B D is similar to triangle A B D is similar to triangle A D C. Similar prove हो गए। अब सिमिलर प्रूव हो गए तो इसके करस्पॉन्डिंग साइड्स भी सिमिलर होंगे। हमें फाइंड क्या करना है, ए डी। तो यहाँ पे आप ए डी को ले लो, ए डी, तो ये हो जाएगा, देखो इस तरह, पहले इसको बना लो, ठीक है, ताकि करस्पॉन्डिंग साइड्स बनाने में मतलब समझने में आसानी रहे। तो इसको अगर हम बनाएं इस हिसाब से तो एक हो जाएगा ये, ये हो जाएगा हमारा ए बी डी, जो डी वाला है ये 90 डिग्री है। तो अगर इसी की तरह हम इसको बनाएं ए डी सी को, तो ए डी सी कुछ ऐसा बनेगा, ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा डी और ये हो जाएगा सी। डी आपका हो जाएगा 90, एक्सक्यूज मी, हाँ, तो ये हो जाएगा आपका ए डी सी, डी वाला आपका हो जाएगा 90 एंड यहाँ पे, अ, ए वाला जो है ये तो आपका, हम्म, ये आपका हो जाएगा, ये अलग वाला एंगल है, और ये जो सी वाला एंगल है, लेकिन ये सी वाला एंगल हमें ए की तरफ रखना पड़ेगा। एक मिनट, ये ऐसे ही नहीं बन के ऐसे बनेगा, डी ए और सी, हाँ, क्योंकि एंगल सी जो है वो इधर वाले ए के बराबर है, ये आपका एक्स हो जाएगा, तो ये वाला सी वाला भी एक्स होगा, तो इस तरह आपके करस्पॉन्डिंग एंगल्स बनेंगे। तो ये आपका यहाँ से निकाल लो करस्पॉन्डिंग साइड्स, तो यहाँ से आप कह सकते हो, यहाँ से आप कह सकते हो that A D upon C D is equal to B D upon A D is equal to A B upon A C. ठीक है, अगर ये फिगर्स आप बना ले रहे हो तो इससे क्या होता है, आपको करस्पॉन्डिंग साइड्स निकालने में हेल्प मिलती है। तरीका क्या होता है, तरीका देखो, एंगल, जो एंगल जिस एंगल की करस्पॉन्डिंग है तो दोनों ट्रायंगल्स को इस तरीके से बना लो। ये हो गया, ये निकल के आ गया। तो हमें फाइंड क्या करना है, हमें ए डी फाइंड करना है, यानी आप इस वाले रिलेशन का यूज़ कर लो जिसमें ए डी दिया हुआ है। और एक मिनट, यहाँ पे हम्म, ए डी दिया हुआ है, ए डी आप इसका यूज़ कर लो तो यहाँ से निकल आएगा। तो यहाँ पे हमें कौन से साइड के लेंथ दिए हुए हैं, B D is equal to two centimetre, तो ये दो है, और C D is equal to eight centimetre, यानी कि हमें ये दिया हुआ है एट। ठीक है, तो ये चीज़ हमें दी हुई है। अब हम्म, अगर यहाँ पे ए डी का लेंथ आप कुछ मान लो तो ए डी का लेंथ तो सेम ही होने वाला है, तो आप इसका यूज़ कर लो, इस वाले इक्वेशन का यूज़ कर लो। तो इतने का यूज़ कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, देख लो, इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ से वैल्यू निकल के आ जाएगा ए डी का। ये हो जाएगा ए डी का वैल्यू हमें निकालना है, सी डी का वैल्यू हमें कितना दिया हुआ है, सी डी का वैल्यू हमें दिया है eight is equal to B D का वैल्यू हमें दिया है टू, ए डी का वैल्यू हमें निकालना है ये, तो ए डी ये हो जाएगा square is equal to eight into two is equal to sixteen. So A D square अगर सोलह के बराबर है तो ए डी का वैल्यू सीधे सीधे आ जाएगा, A D will be equal to four.
centimetre. So A D is equal to आ जाएगा 4 सेंटीमीटर। सो ए डी का वैल्यू आ गया। सो पहला वाला क्वेश्चन जो अटक गया था वो भी सॉल्व होके आ गया है। थोड़ा सा उसमें दिक्कत था बिकॉज वहाँ पे कुछ चीज़ें हमें गिवन नहीं थी, वो हमें अपने आप से अज्यूम करके निकालनी थी। सो बस इतना था, ये वाला क्वेश्चन भी आ गया है। सो आई होप ये वाला क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा अभी सबको। सो बस इतना था। अभी इसका पीडीएफ मैं जल्दी से बना के डाल दूंगा, ठीक है। इसका पीडीएफ चाहो तो आप डाउनलोड कर लेना। सर ये पाइथागोरस थ्योरम का क्वेश्चन है। हाँ हाँ लगता तो है, बट पाइथागोरस थ्योरम का नहीं है, है सिमिलैरिटी का ही। आ, लेकिन, लेकिन आपको उसको वहाँ पे क्या कहते हैं उसमें भी अप्लाई करने के लिए आ गया है, ठीक है। इस तरह का बोर्ड में नहीं आएगा, इस तरह का बोर्ड में नहीं आएगा। सर मैंने आज आपको देखा, आयुषी कहाँ देखा आपने हमको? आज तो हम घर से बाहर भी नहीं निकले कहीं। सर सर्कल्स का बेसिक पढ़ा दीजिएगा, ठीक है कोशिश करते हैं, सर्कल्स भी जल्दी करेंगे। देखो बेटा जितने टॉपिक हो पाएंगे मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा करा सकूं, सारे तो नहीं हो पाएंगे मुझे पता है, बट जितने भी हो पाएंगे मैं कोशिश करूंगा उनको कराने की। Sir you can say A is common, please reply sir. A common angle नहीं है, अगर आप फिगर को देख लोगे ना तो फिगर आप एक बार जाके देखना, ए कॉमन एंगल नहीं है बिकॉज ए वाला जो एंगल है वो दो हिस्सों में बटा है। देख लो यहाँ पे एंगल ए जो है वो कॉमन नहीं है। एंगल ए कॉमन इसलिए नहीं है बिकॉज यहाँ पे वो दो हिस्सों में बटा है। एंगल ए जो है इधर पार्ट उसका एक्स है और इधर पार्ट उसका 90 माइनस एक्स है। तो angle A is not common because it is divided differently, दोनों तरफ वो अलग-अलग तरीकों से बटा है, इधर वो एक्स है दूसरी तरफ 90 माइनस एक्स है, तो angle A is not common. Common तब होता अगर पूरा पूरा एंगल दोनों में होता, ठीक, तो यहाँ कॉमन नहीं है, तो ये चीज़ क्लियर रखो। सर टोपोग्राफी प्लीज़, बेटा टोपोग्राफी करते हैं, जल्दी करेंगे। Sir please tell topic for tomorrow, we will be ready at time you tell. बेटा शाम को ही लाइव स्ट्रीम करेंगे बिकॉज शाम में ही टाइम मिल पाता है। टॉपिक आप लोग जो बताओ, आप लोग कमेंट्स में इस वीडियो के जो भी टॉपिक बताओगे मैं वो टॉपिक ले लूँगा। Sir can you do some basics for trigonometrical ratios, I am facing a lot of difficulties in doing sums. बेटा आपने टॉपिक आज बताया है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, इसके ऊपर पक्का आपको कल एक वीडियो मिल जाएगा, ठीक, कि कैसे आपको ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज़ को याद रखना है, कैसे उनका यूज़ करना है, उसका जल्दी से मैं कल एक वीडियो बना के डाल दूंगा। सर समझ नहीं आ रहा कि बोर्ड्स के लिए पढ़ूं या एग्ज़ाम कैंसिल करवाने के लिए पूजा करूं।
बेटा बोर्ड्स के लिए पढ़ो, वो ज़्यादा आपके लिए कारगर होगा, काम आएगा। टेंजेंट प्रॉपर्टीज़ बेटा सर्कल्स I guess हो चुका है, सर्कल्स मैं करवा चुका हूँ, उसका लाइव स्ट्रीम है, आप जाके प्रीवियस लाइव स्ट्रीम्स में चेक कर सकते हो। सर्कल्स ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ। सर पोल बना दीजिए maths, topo, chemistry, computer. Sarthak idea अच्छा है, मैं पोल करवा लूँगा। सर प्लीज़ बोर्ड्स के पहले पॉसिबल सर्कल्स का बेसिक। बेटा सर्कल्स के ऊपर लाइव स्ट्रीम है, लेट मी चेक, सर्कल्स के ऊपर ऑलरेडी लाइव स्ट्रीम मैं बना चुका हूँ एक। सर्कल्स का लाइव स्ट्रीम ऑलरेडी है, आप जाके उसको चेकआउट कर सकते हो चैनल से। सर्कल्स के ऊपर बेटा लाइव स्ट्रीम है, आप जाके चेक कर लेना। सर्कल्स के ऊपर ऑलरेडी लाइव स्ट्रीम है, ये देखो सर्कल्स के ऊपर ऑलरेडी लाइव स्ट्रीम है, आप सर्च कर लेना सर्कल्स Amplify Learning. जैसे ही सर्च करोगे यूट्यूब पे सर्कल्स Amplify Learning आपको मिल जाएगा full live stream, full live stream है, ठीक। दो लाइव स्ट्रीम्स हैं, जाके सर्च कर लेना फुल टॉपिक, और दोनों लाइव स्ट्रीम्स में आपको पूरा पूरा मिल जाएगा कंटेंट। एक में शायद क्वेश्चंस हैं और एक में मैं टॉपिक शायद एक्सप्लेन किया था, ठीक। सर्च कर लेना सर्कल्स Amplify Learning, सर्कल्स के ऊपर पूरा कंटेंट है, पूरा टॉपिक है। इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन पढ़ा के पे करा दीजिए बेटा, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन पे भी है, smart gamer equation of straight line पे भी है, सर्च कर लो आप जाके equation of straight line by Amplify Learning, मिल जाएगा आपको वीडियो, ऑलरेडी बना हुआ है, पूरा कॉन्सेप्ट मैंने डेढ़ घंटे दो घंटे के वीडियो में एक्सप्लेन किया है। Sir I also done A D is equal to four, चलो अच्छी बात है, अच्छी बात है। सर इस साल कितना सब्जेक्ट में आ, सो परसेंटेज कैलकुलेट होगा, चार या फिर पाँच से, क्योंकि चार से बोल रहा है इस साल, फिर आप, आप बताइए रियलिटी। बेटा कितने में कैलकुलेट होगा वो तो जो आपका रूल फॉलो होता है, बेस्ट फाइव कहते हैं आईसीएसई में, तो बेस्ट फाइव ही लिया जाएगा, बट मेन तो यही है कि एग्ज़ाम कैसे होता है, क्या इस बार होगा, वो चीज़ें हैं। Sir today is my birthday, Vivek बेटा हैप्पी बर्थडे टू यू. नाइन्थ को मेरा भी बर्थडे था, शायद आप लोगों ने देखा हो वीडियो। सर आपके वीडियोस बहुत हेल्पफुल हैं हमारे लिए, thank you so much sir. चलो you are welcome Anirudh. Sir आप इतना टाइम मैनेज कैसे करते हो, इतने सारे डिमांड्स होते हैं आपको। मानव यही तो थोड़ा सा करना पड़ता है, तो वो सारे टॉपिक्स तो मैं नहीं करवा सकता obviously, because as a single person मेरे लिए इम्पॉसिबल है सब कुछ कर पाना, बट मैं कोशिश करता हूँ जिस चीज़ की ज़्यादा डिमांड होती है कोशिश करता हूँ कि वो टॉपिक आप लोग तक ला सकूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की हेल्प हो सके। मेरा प्रयास यही रहता है, बाकी टाइम रहता है तो मैं सारे ही डिमांड्स फुलफिल करने की कोशिश करता हूँ।
Oops sir, happy belated birthday to you. Thank you बेटा मानव, thank you. Sir chemistry का ऑर्गेनिक के ऊपर एक मिनट रिएक्शन करवा दो फिर। हाँ सर केमिस्ट्री का ऑर्गेनिक के ऊपर लाइव स्ट्रीम प्लीज़, उसका बेसिक समझ नहीं आता। हाँ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के ऊपर लाइव स्ट्रीम करना है मुझे। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, लेकिन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के ऊपर तो लाइव स्ट्रीम हो चुका है, अभी जल्दी मैंने करा था। बेटा आप पिछले लाइव स्ट्रीम्स में जाके चेक करो, सर्च कर लो organic chemistry by Amplify Learning, already आपको वीडियो मिल जाएगा, लाइव स्ट्रीम मैं उस पर कर चुका हूँ। सर you are great, एक ग्लास पानी पी लीजिए। बेटा बॉटल है, ज़रूरत पड़ेगी मैं पी लूँगा। सर पोल्स बनाकर एक एक करके मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले कराते जाइए। हाँ सार्थक, वही करेंगे, वही करेंगे। Aditya thank you for the wish, thank you. Sir vapour density पे लाइव स्ट्रीम, ठीक है कोशिश करते हैं बेटा, जल्दी करेंगे। सर कंप्यूटर पे थ्योरी कैसे पढ़ूं? आर्यन थ्योरी के लिए देखो समरी पढ़ लो चैप्टर्स की, Chapter के एंड में जो समरी दी होती है उसमें मेन मेन पॉइंट्स पढ़ लो, उतना काफ़ी है समरी थ्योरी के लिए, थ्योरी पार्ट के लिए। सब पैटर्न्स प्रोग्राम और संस्कृति बेटा आप जाके सर्च कर लो पैटर्न Amplify Learning, ऑलरेडी उसके ऊपर काफ़ी सारे मैंने वीडियोस बनाए हैं पैटर्न के ऊपर, पैटर्न कैसे डिस्प्ले किए जाते हैं उसका बेसिक भी मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है। पैटर्न के ऊपर जाके आप ना सर्च कर लो एक बार यूट्यूब पे, Amplify Learning पैटर्न मिल जाएगा आपको। पैटर्न के ऊपर मैं दो या तीन वीडियोस किए हुए हैं अच्छे खासे, तो उसमें बेसिक से मैंने समझाया है। सब मेटलर्जी, मेटलर्जी के ऊपर ठीक है कोशिश करेंगे, अगर उसका टर्न आया तो ज़रूर से उसके ऊपर वीडियो बनाएंगे। Sir when to use value for cot A is equal to cos A by sin A and cot A is equal to one by tan A. बेटा ज़रूरत के हिसाब से यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर प्रूविंग में अगर कहीं पे आपको टैन की ज़रूरत है तो आप टैन में कन्वर्ट कर लो, वन बाय टैन ले लो। लेकिन अगर प्रूविंग में कहीं पे आपको साइन बाय कॉस रख के फ़ायदा मिल रहा है, चीज़ें कैंसिल आउट हो रही हैं, तो आप साइन बाय कॉस रख लो। ज़रूरत के हिसाब से दोनों ही वैल्यूज़ करेक्ट हैं उसकी। कॉट ए बराबर sine cos A by sine A भी होता है और कॉट ए बराबर वन बाय टेन ए भी होता है। ज़रूरत के हिसाब से हम उसका वैल्यू रखते हैं क्वेश्चन में, जैसी ज़रूरत वैसा आप वैल्यू रख दोगे। सर जब आप लाइव क्या सर जब आप स्ट्रीम के एंड पे हमसे बात करते हो तब हमें बहुत अच्छा लगता है। <laughs> अच्छा मानव, चलो मैं इसीलिए टाइम लेता हूँ ताकि मुझे पता लगे कि आप लोग क्या चाहते हो, आगे कंटेंट कैसा चाहते हो, क्या आप लोग की लाइफ में चल रहा है, बस यही सब जानने के लिए बात कर लेता हूँ। सर कंप्यूटर के थ्योरी में आ, सेम है, क्वेश्चन रिपीट होते हैं। हाँ आप टेन ईयर्स से भी थ्योरी पढ़ लो कंप्यूटर्स में तब भी काफ़ी है।
Shivam is saying sir आपने ही कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सिखाई है मुझे, यू आर गॉड। अरे बेटा भगवान से मत कंपेयर करो, इंसान ही हैं हम, लेकिन ठीक है आपकी भावनाओं की कदर करते हैं हम। सर आप ऑफिस में बैठे हैं क्या, पीछे बैकग्राउंड कहाँ का है? बैकग्राउंड तो ऑफिस का ही है, ऑफिस में लेकिन नहीं बैठे हैं, वो पीछे बैकग्राउंड ऑफिस का लगा है। Sir happiest birthday to you and sir take my name Namit. Namit shout out to you and thanks for wishing, thanks for the wish. Sir calorimetry का पूरा चैप्टर का लाइव स्ट्रीम प्लीज़, मेरे को नहीं आता है वो chapter. Calorimetry, wait a minute, शायद मैंने कैलोरीमेट्री पे स्ट्रीम किया था, मुझे देख लेने दो एक बार। गाइस कैलोरीमेट्री पे मेरा ऑलरेडी स्ट्रीम है, आप जाके सर्च कर लो एक बार यूट्यूब पे कैलोरीमेट्री Amplify Learning. अभी तीन हफ्ते पहले ही मैंने लाइव स्ट्रीम करा है। गाइस आप एक काम किया करो ना, जब भी आपको कोई वीडियो अगर लगता है तो आप एक बार सर्च कर लिया करो उसको, हो सकता है मैंने उस पर लाइव स्ट्रीम जल्दी में किया हो, आप ना देख पाए हो। तो ये पूरा चैप्टर है, कैलोरीमेट्री का पूरा चैप्टर है, ये वीडियो आप देख लेना जाके, मैंने एक एक चीज़ एक्सप्लेन करी है इसमें। एक घंटा पच्चीस मिनट में आपको ए टू जेड पूरा कैलोरीमेट्री चैप्टर आपको इसमें मिल जाएगा। तो ये वीडियो देख लो जाके, फास्ट फॉरवर्ड में देख लो, जैसे भी देखो आपकी मर्जी है, लेकिन ये चैप्टर देख लो जाके इस वीडियो में, आपका पूरा कैलोरीमेट्री प्रिपेयर हो जाएगा। ठीक है, एक बार सर्च कर लो जाके यूट्यूब पे calorimetry class tenth Amplify Learning. ठीक, चलो सर क्लाइमेट चैप्टर के ऊपर लाइव स्ट्रीम, उसके विंड्स का समझ नहीं आता। ठीक है श्रेयांशी, ठीक है, आपने बताया है विंड्स का, तो मैं देखता हूँ उसके ऊपर अगर हो पाया तो एक लाइव स्ट्रीम ज़रूर करूँगा। कैलोरीमेट्री पे हाँ लाइव स्ट्रीम पहले से हुई है। Array passing and invoking, array passing मतलब लाइक फंक्शन में उसको पास करना, तो उसके ऊपर चलो ठीक है मैं करवाऊंगा, प्रोग्राम में एक दो करवा दूंगा उसके ऊपर। सर आप इतने क्यूट लगते हो, आपकी शादी हो गई है क्या? बेटा आप लोग मेरी शादी के पीछे क्यों पड़े हो, आप पढ़ाई करो। सर अगला स्ट्रीम किस पर, देखते हैं अगला स्ट्रीम कल देखो मैं एक पोल डालूंगा, जैसा आप लोग बताओगे उस टॉपिक के ऊपर लाइव स्ट्रीम कर लेंगे। सर सिमिलैरिटी चैप्टर में एंगल्स में प्रॉब्लम होता है। एंगल्स में देखो बेटा आपको देखना पड़ेगा कि एंगल्स, देखो बोर्ड का क्वेश्चन जो आएगा ना उसमें आप आसानी से आइडेंटिफाई कर पाओगे कि कौन से दो एंगल्स सिमिलर होंगे या सेम होंगे, तो सिमिलर एंगल्स निकालने में ज़्यादा मुश्किल नहीं आएगी। थोड़े बहुत एग्जाम्पल से क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करो कैसे कौन से एंगल सिमिलर होते हैं। आपको उसमें आना, आना चाहिए कि वर्टिकली अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, ऑल्टरनेट एंगल्स क्या होते हैं। आप सिमिलर अगर निकाल लेगा कि कौन से दो एंगल्स सेम हैं तो आपको सिमिलैरिटी में कोई दिक्कत नहीं आएगी। थोड़ा सा प्रैक्टिस करो, आ जाएगा वो चीज़ कि दो एंगल्स इक्वल कैसे निकालने होते हैं।
बाकी अगर क्वेश्चंस आपको कम लगे तो मैं क्वेश्चंस एक वीडियो में और करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग बताना, आप लोग जैसा कमेंट्स में बताओगे, अगर मुझे ज़्यादा कमेंट्स आए कि क्वेश्चंस अभी और करवाने हैं तो मैं एक लाइव स्ट्रीम में और क्वेश्चंस करवा दूंगा इसके। सर टोटल कितने मेंबर्स हो गए हैं ए प्लस स्टूडेंट्स में? I guess 25 कुछ हो गए हैं, 25 या 28। सर टिप्स बोर्ड्स के लिए, बेटा बोर्ड्स के लिए यही टिप है कि अभी मुश्किल वक्त चल रहा है, लेकिन इससे पीछे नहीं हटना है, पढ़ते रहो, ठीक है, इंस्पायर्ड रहो, पॉजिटिव रहो, मेन चीज़ हर सिचुएशन से निकलना सीखो, डील करना सीखो। ज़िंदगी है, लाइफ इज़ टफ, आगे जाके वैसे भी लाइफ टफ होने वाली है सबकी। सो, अभी से आपको थोड़ा सा ये चीज़ सीखने को मिल रही है कि लाइफ ऐसी नहीं है जैसी हम सबको लगती है, लाइफ टफ होती है। सो टफ टाइम है, उससे निकलना है सबको, लेकिन साथ साथ पढ़ाई भी करनी है। पढ़ाई सिर्फ मार्क्स लाने के लिए नहीं, लेकिन अगर मन लगा के पढ़ोगे ना तो उससे आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, कुछ ना कुछ आप सीखोगे, कुछ नुकसान नहीं है। अभी वैसे भी घर में बैठे हो यार, पढ़ लो थोड़ा सा, यूट्यूब से पढ़ लो, ठीक। सिचुएशंस क्रिएट हो जाती हैं लाइफ में, सिचुएशन पता है अच्छी सिचुएशन नहीं है, अभी कोविड का टाइम चल रहा है, लेकिन मेन थिंग इज़ कि आप इससे कैसे डील कर रहे हो। आप निगेटिव हो जाओगे तो आपके आसपास के लोग निगेटिव हो जाएंगे। ध्यान रखो, केयर करो कि आपको इन्फेक्शन ना हो या ये जो बीमारी चल रही है ना हो, लेकिन साथ साथ पॉजिटिविटी भी रखो। पॉजिटिव रहोगे, खुश रहोगे तो ऑब्वियसली ये टाइम ऐसी हंसी खुशी निकल जाएगा। और बाकी लर्निंग करते रहो, साथ साथ पढ़ते रहो, अपनी पढ़ाई का लॉस मत करो। एग्ज़ाम होते हैं नहीं होते हैं वो बात की बात है, लेकिन आप पढ़ाई करो अपने लेवल पे। टेंथ क्लास आप कर रहे हो, आप क्लास टेंथ में हो, तो आप उसके हिसाब से, मतलब ये सोच के देखो, अगर नॉर्मल टाइम होता तब आप जितना पढ़ते वही चीज़ करने की कोशिश करो। नॉर्मल सी रखो, नॉर्मल रखो हर चीज़ों को, ठीक ठीक है। तो मतलब कि ये मत सोचो कि टफ टाइम चल रहा है तो हमको नहीं पढ़ना है, पढ़ाई वैसे ही करो जैसे नॉर्मल टाइम में आप करते हो, ठीक। मेरा कहना यही है। बाकी पॉजिटिव रहो, खुश रहो, घर में डिस्कवरी देखो यार, खुश रहो। टीवी टेलीविज़न तो आ रहा है ना, इसमें इतना तो नहीं है कि टेलीविज़न नहीं आ रहा है, टेलीविज़न है, नेट है, सब कुछ है, खुश रहो। सर आप एरेज बबल सॉर्टिंग पे वीडियो लाइव स्ट्रीम करना please, I don't understand those properly. ठीक है, लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं, बट वो टॉपिक ऑलरेडी मैंने बनाया हुआ है, आप चाहो तो जाके सर्च कर सकते हो। देखो आप जाना यूट्यूब पे जाके सर्च कर लेना, आप सर्च कर लेना ये, आप सर्च करना एरे Amplify Learning, तो बस इसको सर्च करोगे, ये एरे का एक प्लेलिस्ट आएगा, इसको ओपन कर लेना और इस प्लेलिस्ट में यहाँ पे इस प्लेलिस्ट में मैंने देखो यहाँ पे लीनियर सर्च बताया है, एरे के बारे में बेसिकली सारा कुछ आपको इस वाली प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो इसमें लीनियर सर्च है, सब कुछ है, मैंने एक्सप्लेन करा हुआ है पूरा। इस वीडियो को जाके एक बार देख लेना, सारे वीडियो वीडियोस को आप लोग को एरे पूरा क्लियर हो जाएगा। एरे पे लाइव स्ट्रीम करना मतलब अभी ज़रूरत नहीं है, बिकॉज उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियोस हैं, तो आप उसको देख सकते हो। तब भी नहीं समझ में आता है तो पक्का मैं कर दूंगा, ठीक है। तब भी अगर दिक्कत होती है तो मुझे बताना, मैं पक्का उस पर लाइव स्ट्रीम कर दूंगा। सर इस बार मार्किंग स्कीम कैसी होगी? आयुषी लगता तो है थोड़ा सा लाइट होगी, लीनियंसी दिखाई जाएगी, बिकॉज सब बच्चों के साथ दिक्कत तो है ही है, तो थोड़ा सा एक्सपेक्ट कर सकते हो शायद लीनियंट रहे मार्किंग। सर ज्योग्राफी में mineral resources and energy resources के ऊपर क्वेश्चंस कंबाइंड होते हैं या अलग-अलग? Mineral resources and energy resources वैसे तो कंबाइंड होते थे, बट इस बार देखो पैटर्न कैसा आता है, इस बार हो सकता है अलग-अलग आए। डिफरेंस बिटवीन काइनेटिक एंड क्या, kinetic energy and momentum, difference between kinetic energy and momentum. देखो बेटा दोनों एकदम अलग क्वांटिटीज़ हैं। Kinetic energy is a quantity that tells you the amount of energy that a body has, और मोमेंटम यहाँ पे ये आपको बताता है, मोमेंटम ये बताता है कि मास इनटू इट्स वेलोसिटी वो कितना है। तो momentum is mass into velocity, वो एक अलग क्वांटिटी है, वो आपको बताती है the product of mass and mass and velocity of something, some object. और वहीं पे एनर्जी की बात करें तो एनर्जी आपको ये बताता है that the amount of work stored in a object. दोनों क्वांटिटी ही अलग अलग है, तो डायरेक्टली आप कैसे कंपेयर करोगे, दोनों एकदम ही अलग चीज़ें हैं। मानव सर आपकी फैमिली में कौन-कौन है बताओ ना प्लीज़। बेटा फैमिली में सब जो पेरेंट्स हैं मेरे, मम्मी हैं पापा हैं, सबके होते हैं वही हैं। Sir please take my name, Tanishq, I took your name. Sir ये स्लो मोड में स्पैम कैसे हो रहा है? पता नहीं सार्थक, लोग रास्ते निकाल लेते हैं। Sir please do more live streams for computer solving papers for different schools. ठीक है अरनिश, आइडिया अच्छा है, डिफरेंट स्कूल्स के पेपर्स अगर हम सॉल्व करेंगे तो सबका फ़ायदा होगा, सही बात है। Sir take Zoom class for live streaming with YouTube. Sir take Zoom classes for live stream. बेटा जूम क्लासेस मैं कैसे ले सकता हूँ? यूट्यूब से तो नहीं ले सकते, मैं यूट्यूब पे ही कोशिश करूँगा, यूट्यूब पे ही मैं कोशिश करता हूँ आप लोग की हेल्प करने की जितनी हो पाती है।
सर आपने बोर्ड्स की चेकिंग क्या हुई है, हुई है की है, पता नहीं कि आप क्या बोल रहे हो। सर ये हमारे लिए टॉन्ट था क्या? नहीं, टॉन्ट नहीं कसा मैंने। सर आपने बोर्ड्स की चेकिंग की हुई है? नहीं आयुषी, मैंने बोर्ड की चेकिंग नहीं की हुई है। कैसे होती है चेकिंग ये मुझे पता है, लेकिन मैंने बोर्ड की चेकिंग नहीं की है। Sir in ISC computer practical does the hard copy have to match the hand written program? Solo guitarist technically हाँ, एक्सपेक्ट तो आपसे ये किया जाता है, बाकी अगर एक दो लाइन का चेंज है तो उतना चलता है, बाकी ज़्यादा चेंज है तो उसमें फिर दिक्कत है। सर अगर मैं हर सब्जेक्ट के लास्ट टेन ईयर कंप्लीट कर लूँ तो कितने मार्क्स आएंगे? एक घंटे से लिख रहा हूँ, लगता है इग्नोर कर रहे हो। अंजलि नहीं बेटा, इग्नोर नहीं कर रहा हूँ, बट अभी मैंने जस्ट पढ़ा। टेन ईयर्स देखो, टेन ईयर्स कोई आपको गारंटी नहीं देता है कि टेन ईयर्स पढ़ के आप कितने मार्क्स ला सकते हो। बस ये रहता है कि टेन ईयर्स पढ़ने से आपको आइडिया लग जाता है कि पेपर किस टाइप का आता है, किस टाइप के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। तो टेन ईयर्स पढ़ने से ये फ़ायदा होता है, और कुछ क्वेश्चंस रिपीट भी हो जाते हैं तो आपकी वहाँ भी फ़ायदा हो जाता है। तो टेन ईयर्स पढ़ने से बस ये फ़ायदा होता है कि आपको थोड़ा बहुत प्रिपेयर प्रिपेयर हो जाता है कि किस टाइप का पेपर आने वाला है, एकदम नया नहीं लगेगा वहाँ पे पेपर। और थोड़े बहुत क्वेश्चंस जो ऑलरेडी आ चुके हैं अगर वो रिपीट हो गए तो आपकी बल्ले बल्ले, तो थोड़ा सा हेल्प हो जाती है। बस ये रहता है टेन ईयर्स से, बाकी उसकी कोई गारंटी नहीं है कि टेन ईयर्स पढ़ लोगे तो इतने मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। जो कहता है वो बस ऐसे ही बोलता है, बाकी टेन ईयर्स पढ़ लोगे तो उससे आपका फ़ायदा होगा, मैं ये कह सकता हूँ। हो सकता है उससे पढ़ के आप seventy eighty percent, seventy percent marks के ऊपर तो ऐसे ही कवर कर लोगे, बाकी आपकी मेहनत है, बाकी आप उसको मेहनत करके और ज़्यादा चीज़ें पढ़ के आप एट्टी टू नाइन्टी परसेंट के ऊपर भी ला सकते हो। टेन ईयर्स हेल्पफुल रहता है, मेरा बस ये कहना है। टेन ईयर्स से आप पढ़ोगे तो आपका ही फ़ायदा होगा थोड़ा। सर आपने बोर्ड्स की चेकिंग की है? नहीं आयुषी, मैंने बोर्ड्स की चेकिंग नहीं की है। सर आपकी यूट्यूब से इनकम कितनी है प्लीज़ बताओ। बेटा ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा नहीं है, बस इतनी है कि काम चल जाता है। Sir interiors opposite angles A and B in first sum thereby A property. Interior angles A and B in the first sum. Hmm, हाँ बाय ए प्रॉपर्टी होगा, अंदर के एंगल सेम थे इसलिए वो होगा। सर आप बहुत पोलाइटली टीच करते हो, thank you sir for teaching. चलो अंजलि, you welcome.
एंड बेटा आप इनकम के बारे में पूछ रहे थे ना, यूट्यूब इनकम, तो उसके बारे में एक चीज़ मैं बता दूँ, अ, अभी बहुत टाइम लगेगा। मेरा देखो एक ड्रीम है, आप लोगों के साथ मैं शेयर करता हूँ, 82 लोग यहाँ पे हो, कि आगे जाके थोड़े टाइम बाद, अ, मेरा ये विश है कि जैसे बाकी यूट्यूबर्स करते हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म पे पढ़ाते हैं, सो मे बी, मे बी आगे जाके मैं डिजिटल बोर्ड लूँ, बट अभी उसमें बहुत टाइम है। सो आप लोग खुद सोच सकते हो कि इतनी इन-, इनकम नहीं होती है यूट्यूब से कि इतना कुछ हो सके। तो बस यही सोच लो कि मुझे अभी बहुत आगे जाना है, बहुत सपोर्ट लगेगा अभी आप लोग का। शायद इन फ्यूचर कभी जाके शायद पीछे आपको डिजिटल बोर्ड दिखे, ठीक है, तो उसके लिए काफ़ी टाइम लगेगा। तो ठीक है, जितना भी आ रहा है मैं उसको सेव कर रहा हूँ ताकि इन फ्यूचर मैं एक डिजिटल बोर्ड ले सकूँ, ताकि आप लोग तक ज़्यादा और ज़्यादा अच्छे से कंटेंट पहुँचा सकूँ। बिकॉज खुद सोचो, यहाँ पे ना मुझे बताना पड़ता है चीज़ों को, और अगर डिजिटल बोर्ड रहेगा तो उससे ज़्यादा वीडियो अच्छा भी आता है, चीज़ें समझ भी आती हैं, और वहाँ से ना चीज़ें बताने में ज़्यादा आसानी रहती है, ईज़ रहता है, और वो चीज़ें आप लोग को समझ में भी आएंगी ज़्यादा अगर डिजिटल बोर्ड रहेगा तो। इन फ्यूचर मुझे लेना है डिजिटल बोर्ड, बट उसके लिए अभी बहुत लंबा रास्ता है, बहुत टाइम लगेगा उसमें। अभी 100 के एक बार अगर सब्सक्राइबर हो जाएं तो शायद इतनी इनकम फिर आने लगे कि धीरे-धीरे करके कई महीनों में, अ, इतना पैसा हो जाए कि मैं एक डिजिटल बोर्ड ले पाऊँ। फुल सपोर्ट। चलो यश, थैंक यू, सपोर्ट करो आप लोग गाइस। एंड सपोर्ट सिर्फ देखो पैसे से नहीं होता है, आप इस तरह भी सपोर्ट कर सकते हो कि अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, शायद उन लोग के लिए भी ये वीडियोस हेल्पफुल हो शायद, एंड उनके देखने से हो सकता है ये चैनल और आगे लोगों तक जाए और रीच हो इसका। जितने ज़्यादा बच्चे देखेंगे उतने ज़्यादा उनका भी फ़ायदा होगा, ठीक है, एंड हमारा भी होगा कि हमारे सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, और ये चैनल ज़्यादा से ज़्यादा जितना ग्रो करेगा उतना जल्दी ग्रोथ होगी इसकी, और जितनी जल्दी सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, और सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे तो थोड़ा सा इनकम भी शायद बढ़े, और इनकम जब बढ़ेगी तब उसके बाद ही और चीज़ें आप लोग तक भी आएंगी, ठीक है। तो बहुत आगे के टारगेट्स में प्लान्स हैं, बट उसके लिए अभी टाइम लगेगा बिकॉज सब्सक्राइबर्स थोड़ा धीरे-धीरे ही बढ़ते हैं। कोशिश है जल्दी बढ़ जाए, आप लोग का साथ रहेगा तो ज़रूर। Sir hoping you get hundred K by next few months. Yes Sarthak, I am also hoping. Sir can you say that how axioms are established? Uh, बेटा उनके प्रूफ्स होते हैं, प्रूफ करी जाती हैं एक्सियम्स, एंड उनके प्रूफ्स एक्चुअल में बस आपके कोर्स में नहीं है इसलिए नहीं पढ़ाए जाते हैं, वरना आप उसके प्रूफ्स के बारे में ऑनलाइन सर्च कर सकते हो। प्रूफ किए जाते हैं, मैथमेटिशियंस प्रूफ करते हैं उनको। किसी मैथमेटिशियन ने प्रूफ कर दिया तो वो रूल बन गया, अगर हर जगह वो सही था तो। नीलम, चलो गुड नाइट बेटा। सर आईएससी स्ट्रिंग वाला प्रोग्राम स्प्लिट फंक्शन से इजीली हो जाएगा। हम्म, हाँ, वहाँ पे स्प्लिट फंक्शन भी आप लगा सकते थे। सर मेरे क्लास में 50% स्टूडेंट्स आपको सब्सक्राइब, अरे Sir sorry to ask this, अरे मानव बेटा, सर लैंग्वेज पे लाइव स्ट्रीम आओ ना प्लीज़। ठीक है, लैंग्वेज पे भी लाइव स्ट्रीम देखते हैं बेटा। लैंग्वेज के आप ना एक काम करना, क्वेश्चंस अगर आप मेरे को सेंड कर पाओ तो क्वेश्चंस आप मेरे को इस ईमेल पे सेंड कर देना। अ, आपके पास क्वेश्चंस हो, बुक कोई हो जिसमें प्रैक्टिस क्वेश्चंस हो, तो आप वो क्वेश्चंस मुझे सेंड कर देना, मैं वो पूरी एक्सरसाइज सॉल्व करवा दूँगा विद एक्सप्लेनेशन। बस क्वेश्चंस की कमी है, मेरे पास क्वेश्चंस नहीं है। अगर आप क्वेश्चंस प्रोवाइड कर पाओ तो मैं लाइव स्ट्रीम कर सकता हूँ लैंग्वेज के ऊपर। ठीक sir, the will the board exam postponed? Ayash, no idea. जैसे आपके पास कोई आइडिया नहीं है अभी, वैसे मेरे पास भी उसका कोई आंसर नहीं है। देखते हैं क्या होता है, बाकी तैयारी करते रहो। देखो मैंने हमेशा कहा पॉजिटिव रहो, ठीक है, कोई भी टाइम हो उसके साथ पॉजिटिवली पॉजिटिव रहो, वो टाइम निकल जाएगा। टफ से टफ सिचुएशंस लाइफ में आती हैं, अभी भी आई आई हुई है सबकी लाइफ में, अकेले आप सफ़र नहीं कर रहे हो, लेकिन कोशिश करो खुद को जितना पॉजिटिव रख सकते हो रहो, पढ़ाई करो, सोच के देखो अगर कुछ ना होता, जैसे आप तब पढ़ रहे हो तो वैसे ही अभी पढ़ो, आपके लिए तो कोई वो चीज़ नहीं है ना अभी, तो आप तो पढ़ाई करो, बाकी एग्जाम होते हैं नहीं होते हैं, कब होते हैं कैसे होते हैं उसकी चिंता छोड़ दो, बस तैयारी करो, अच्छे से पढ़ो, मन लगा के पढ़ो, जो चीज़ें पढ़ो उनको समझ के पढ़ो, ठीक है, सीखो चीज़ों को, टाइम है यूटिलाइज करो, चीज़ें सीखो, अपने स्किल्स डेवलप करो। Okay sir, I am sending now. ठीक है बेटा, सेंड कर दो, एंड हो सकता है मैं लैंग्वेज पे लाइव स्ट्रीम कर दूँ उस चीज़ के ऊपर, ठीक, क्वेश्चंस को सॉल्व करवा दूँगा और बाकी आप लोगों को बता भी दूँगा वहाँ पे चीज़ें जो जो यूज़ करेंगे हम लोग वहाँ पे। सर आप फिजिक्स वाला को जानते हो? पर्सनली नहीं, बट I know, YouTube पे जानता हूँ बट पर्सनली नहीं। Sir, will board exams be easy this time considering the difficulties we have faced? Uh, हाँ, considering the difficulties we have faced throughout the year. लगता तो है थोड़ा सा इजी तो होगा, बट देखते हैं क्या होता है, कह नहीं सकते कुछ भी, देखो पक्का पक्का तो नहीं कह सकते, बट लगता तो है कुछ तो ईज देना चाहिए उनको। सर आप बायोलॉजी पे कब वीडियो बनाओगे? अनिरुद्ध बेटा बायोलॉजी क्लास टेंथ तक तो मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ, उसके ऊपर का बायोलॉजी जब मैंने खुद नहीं पढ़ा तो मैं एक्सप्लेन कैसे करूँगा। टेंथ तक मैंने बायो लिया था, वहाँ तक का बायोलॉजी मैं आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ। अगर कोई टॉपिक में दिक्कत है तो आप मेरे को मेल करके बता दो, ठीक है। अगर किसी टॉपिक में स्पेशली कोई टॉपिक बहुत टफ लगता है, क्योंकि देखो सारा बायोलॉजी इतने कम टाइम में तो मैं कवर नहीं कर सकता, अ, बाकी अगर कोई टॉपिक अगर आपको टफ लगता है तो बता दो, मैं उस पर लाइव स्ट्रीम कर दूँगा। सर आपके बोर्ड वाले ड्रीम के लिए छोटा सा सपोर्ट। माना बेटा thank you, thank you for forty rupees super chat and चलो thank you.
सर मैं चार दिन से रुका था सिमिलैरिटी की लाइव स्ट्रीम के लिए, आज ही मिस हो गई। चरण बेटा कोई बात नहीं, आप एक काम करना, आप।